नमस्कार विद्यार्थियों, HARI BABA classes पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कक्षा 10 की NCERT English first flight prose का तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे, जिसका नाम है Two stories about flying. तो विद्यार्थियों, मैंने ये पाठ जो है आपको पढ़ाया है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा और शायद आपको भी बहुत अच्छा लगेगा जब आप पढ़ेंगे, क्योंकि मैंने इसको डिटेल्स में मीन्स बाई मीन्स पढ़ाया है। दोस्तों, ये चैप्टर जो है दो भागों में विभाजित है, जिसका नाम है His first flight. तो दोस्तों, चैप्टर को पढ़ने से पहले मैं आपको इस चैप्टर की समरी बता देता हूँ, ताकि आपको पता रहे कि आखिर चैप्टर में पढ़ना क्या है। तो देखिए, यह कहानी इस विचार पर आधारित है कि हमें अपने सभी डरों का सामना करना चाहिए तथा कभी भी इनसे हार नहीं माननी चाहिए। ये कहानी एक नन्हे सीगल के विषय में है जो उड़ने से डरता है, जबकि उसके छोटे भाई-बहन पहले ही बिना किसी डर के अपनी प्रथम उड़ान भर चुके हैं। ये कहानी सीगल के डर, भूख, संघर्ष तथा अंततः सफलता को प्रदर्शित करती है। नन्हे सीगल की माँ उसको उड़ने के डर से उबरने के लिए प्रेरित करती है। इस प्रकार ये कहानी लक्ष्यों तक पहुँचने के लिए प्रेरणा की आवश्यकता को भी प्रदर्शित करती है। ये कहानी ये भी दर्शाती है कि प्रत्येक लंबी यात्रा केवल एक कदम से शुरू होती है, लेकिन उस एक कदम को बाकी कदमों की तुलना में सबसे अधिक साहस की आवश्यकता होती है। दृढ़ निश्चय, साहस, इच्छा तथा आत्मविश्वास से ही सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो विद्यार्थियों, ये कहानी मुझे बहुत अच्छी लगी थी और आपको भी अच्छी लगेगी, क्योंकि मैंने हर मीन्स का इसका अर्थ बताया है। तो चलते हैं पहले पैराग्राफ की ओर। मैंने जो है इसकी वर्ड मीन्स भी इस चैप्टर में शामिल किए हैं, जैसा कि मैं और चैप्टरों को मैंने पढ़ाया है उसमें वर्ड मीन्स चैप्टरों की शामिल किए हैं हर ग्राफ की, तो मैंने उसी तरह से इस चैप्टर को भी पढ़ाया है। तो चलते हैं पहले पैराग्राफ की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर फर्स्ट देखिए। The young seagull was alone on his ledge. The young means नन्हा सा या छोटा सा, सीगल एक पक्षी का नाम होता है। वाज मीन्स था, एलोन मीन्स अकेला, ऑन मीन्स पर, his means अपने, लेज मतलब चट्टान, जिसे रॉक कहते हैं अंग्रेजी में या क्लिफ भी कहते हैं। कह रहे हैं कि नन्हा सा सीगल अपनी चट्टान पर कैसा था, अकेला था। हिज टू ब्रदर्स, कह रहे हैं कि उसके दोनों भाई या उसके दो भाई, एंड हिज सिस्टर और उसकी बहन, हैड ऑलरेडी, ऑलरेडी का मतलब पहले ही, फ्लोन अवे, कह रहे हैं कि उड़ चुके थे, द डे बिफोर, कह रहे हैं कि एक दिन पहले ही, कह रहे हैं कि उसके दोनों भाई और उसकी बहन एक दिन पहले ही क्या कर चुके थे, उड़ चुके थे।
He had been afraid, afraid का मतलब होता है भयभीत होना या डर जाना। कह रहे हैं कि वह भयभीत हो गया था टू फ्लाई, कह रहे हैं कि उड़ने से, विद देम, कह रहे हैं कि उनके साथ, कह रहे हैं कि वह उनके साथ उड़ने से भयभीत हो गया था या डर गया था। समहाउ, कह रहे हैं कि किसी प्रकार, व्हेन जब, he had taken a little, little, a little का मतलब क्या होता है? थोड़ा होता है। रन मीन्स दौड़ा, फॉरवर्ड आगे, कह रहे हैं कि किसी प्रकार जब वह थोड़ा आगे की ओर दौड़ा, टू द ब्रिंक, कह रहे हैं कि किनारे पर, ऑफ द लेज, कह रहे हैं कि चट्टान के, कह रहे हैं कि किसी प्रकार जब वह चट्टान के किनारे तक थोड़ा आगे की ओर दौड़ा, एंड और अटेम्प्टेड, अटेम्प्टेड का मतलब क्या होता है? प्रयास करना, ट्राई करना। एंड अटेम्प्टेड और प्रयास किया, टू फ्लैप, कह रहे हैं कि फड़फड़ाने का, हिज विंग्स, कह रहे हैं कि अपने पंखों को, कह रहे हैं कि और उसने अपने पंखों को फड़फड़ाने का प्रयास किया। ही बीकेम अफ्रेड, तो वो क्या हो गया? ही मीन्स वह, बीकेम मीन्स हो गया, अफ्रेड मतलब भयभीत, वह भयभीत हो गया या वह डर गया। The great expanse, the great, great का मतलब आप सभी जानते हैं कि महान होता है, लेकिन यहाँ पर हम विशाल लगा लेते हैं, विशाल भी इसका मीन्स होता है। कह रहे हैं कि द ग्रेट, कह रहे हैं कि विशाल, एक्सपेंस का मतलब होता है विस्तार, ऑफ सी, कह रहे हैं कि समुद्र का, कह रहे हैं कि समुद्र का विशाल विस्तार था, स्ट्रेस्ड जो फैला हुआ था, डाउन विनीथ, कह रहे हैं विनीथ का मतलब क्या होता है? अंडर होता है, नीचे। कह रहे हैं कि समुद्र का विशाल विस्तार था जो नीचे की ओर फैला हुआ था, एंड और इट वाज सच, और ये वास्तव में ए लॉन्ग वे डाउन, कह रहे हैं कि नीचे एक बहुत बड़ा रास्ता था, कह रहे हैं कि और वास्तव में ये एक बहुत लंबा रास्ता था। कहने का मतलब ये है कि जो चट्टान के नीचे था समुद्र, वो काफ़ी विस्तार में फैला हुआ था, तो इसलिए जो है काफ़ी लंबा रास्ता था उसके लिए, छोटा सा था नन्हा सीगल। माइल्स डाउन, और ये मीलों लंबा था। कह रहे हैं कि माइल्स का मतलब क्या होता है? मील होता है। और ये जो नीचे था वो मीलों लंबा विस्तार था, किसका? समुद्र का। ही फेल्ट सर्टेन, कह रहे हैं कि उसे पूर्ण विश्वास हो गया था। सर्टेन का मतलब निश्चित होना, फेल्ट का मतलब महसूस करना होता है। तो देखिए ही फेल्ट सर्टेन, उसे पूर्ण विश्वास हो गया था, निश्चित हो गया था, दैट की हिज विंग्स, कह रहे हैं कि उसके पंख, वुड नेवर, कह रहे हैं कि कभी नहीं, सपोर्ट सहारा देंगे, हिम मीन्स उसे। कह रहे हैं कि उसे पूर्ण रूप से निश्चित हो गया था या स-, या उसे पूर्ण विश्वास हो गया था कि उसके पंख उसे कभी सहारा नहीं देंगे। So he bent his head, so means इसलिए, ही मीन्स वह, वेंट मीन्स झुकाए, हिज मीन्स अपना, हेड मीन्स सर।
कह रहे हैं कि और इसलिए वह अपना सर झुकाए एंड रैन अवे और दौड़ा बैक, कह रहे हैं कि वापस टू द लिटिल होल, कह रहे हैं उस छोटे छिद्र की ओर, अंडर नीचे द लेज, कह रहे हैं कि चट्टान के। इसलिए उसने अपना सिर झुकाया और दौड़कर चट्टान के नीचे उसी छोटे से छिद्र में वापस चला गया। वेयर जहाँ पर ही वह स्लेप्ट सोता था, एट नाइट कह रहे हैं कि रात को, जहाँ वह रात को सोता था वहाँ चला गया। आगे देखिए, even when each of his brothers and his little sister, कह रहे हैं इवन का मतलब होता है यहाँ तक कि, when means जब, ईच मीन्स प्रत्येक, ऑफ हिज ब्रदर्स कह रहे हैं कि उसके भाइयों में से प्रत्येक, एंड और हिज मीन्स उसकी, लिटिल मीन्स छोटी और सिस्टर मीन्स बहन, कह रहे हैं कि यहाँ तक कि जब उसके भाइयों में से प्रत्येक भाई ने एंड हिज लिटिल सिस्टर और उसकी छोटी बहन ने, हुज कह रहे हैं कि जिनके विंग्स पंख, विंग्स का मतलब क्या होता है पंख, वर्मिस थे, फार शॉर्टर कह रहे हैं कि अधिक छोटे, देन से हिज उसके, ऑन मतलब खुद के, कह रहे हैं कि उसके खुद के पंखों से, कह रहे हैं कि यहाँ तक कि जब उसके प्रत्येक भाई ने और उसकी छोटी बहन ने जिनके पंख उसके खुद के पंखों से अधिक छोटे थे, ran to the wing, ran to the brink कह रहे हैं कि किनारे तक दौड़े, फ्लैप्ड देयर विंग्स अपने पंखों को फड़फड़ाया, एंड फ्लू अवे और उड़ गए। He failed to muster up courage to take that plunge, कह रहे हैं कि ही मीन्स वह कौन, नन्हा सीगल, फेल्ड असफल रहा, to muster up, muster up का मतलब होता है कलेक्ट करना, मतलब इकट्ठा करने में या जुटाने में। करेज का मतलब क्या होता है, हिम्मत या साहस। कह रहे हैं कि जब नन्हा सीगल करेज जुटाने में या हिम्मत जुटाने में या साहस जुटाने में असफल रहा, टू टेक दैट प्लंग, कह रहे हैं कि उस छलांग को लगाने के लिए, कह रहे हैं कि जब नन्हा सीगल उस छलांग को लगाने के लिए साहस इकट्ठा करने में क्या रहा, असमर्थ रहा, विच जो कि अपीयर्ड कह रहे हैं का मतलब प्रतीत हुआ, टू हिम कह रहे हैं कि उसके लिए, जो कि उसके लिए प्रतीत हुआ, सो डिस्परेट, सो डिस्परेट का मतलब होता है बहुत अधिक निराशाजनक, कह रहे हैं कि जो कि उसे बहुत निराशाजनक प्रतीत हुआ। कह रहे हैं कि जब नन्हा सीगल उस छलांग को लगाने के लिए हिम्मत जुटाने में असफल रहा, जो कि उसे बहुत अधिक निराशाजनक प्रतीत हुआ। His father and mother had come around calling to him shrilly. कह रहे हैं his father, कह रहे हैं उसके पिता, एंड मदर और माता, हैड कम आ चुके थे, अराउंड कह रहे हैं कि चारों ओर, कॉलिंग पुकारते हुए, टू हिम श्रीली कह रहे हैं कि तीखी आवाज़ में, अपब्रेडिंग हिम कह रहे हैं उसे डांटते फटकारते, थ्रेटनिंग कह रहे हैं कि धमकी देते हुए। कह रहे हैं कि उसके माता पिता उसके चारों ओर तीखी आवाज़ में डांटते फटकारते हुए और धमकी देते हुए आ चुके थे। कौन सी धमकी? टू let him starve, कि उसे भूखा छोड़ देंगे, ऑन his लेज, कह रहे हैं कि उसकी चट्टान पर, कि उसकी चट्टान पर उसे भूखा छोड़ देंगे, अनलेस ही फ्लू अवे, जब तक वह उड़ेगा नहीं। तो मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक का एक बार आपको लाइन बाई लाइन अर्थ बता देता हूँ ताकि आपके समझ में आ जाएगा। तो देखिए, कह रहे हैं उसके माता-पिता उसके चारों ओर घूमते हुए तीव्र कर्कश आवाज़ में उसे पुकारते, उसे डांटते फटकारते, धमकी देते कि जब तक वह उड़ेगा नहीं उसे उसकी चट्टान पर भूखा छोड़ देंगे। But for the life of him he could not move. But means लेकिन, for the life of him कह रहे हैं कि अपने जीवन की खातिर, ही कुड नॉट मूव कह रहे हैं कि वह हिल भी नहीं सका। कह रहे हैं परंतु वह जीवन की, <clears throat> कह रहे हैं कि लेकिन अपने जीवन की खातिर वह हिल भी नहीं सका। आगे देखिए, अब आप इस पैराग्राफ की वर्ड मीनिंग देख लीजिए ताकि आपको पता रहे कि मैंने क्या-क्या सही पढ़ाया था आपके लिए। तो देखिए, लेज का मतलब होता है क्लिफ, ठीक है, मैंने बताया था रॉक होता है चट्टान जिसे कहते हैं, ठीक है। अफ्रेड का मतलब मैंने बताया था स्केयर्ड, मतलब भयभीत होना या डरना। फॉरवर्ड का मतलब मैंने बताया था टुवर्ड्स द फ्रंट, कह रहे हैं कि आगे की ओर बढ़ना। ब्रिंक का मतलब मैंने एज बताया था, वही किनारा, बैंक। अटेम्प्टेड का मतलब मैंने बताया था ट्राइड, मतलब प्रयास करना, कोशिश करना। फ्लैप का मतलब मैंने बताया था move the wings up and down, कहने का मतलब फड़फड़ाना पंखों को। बिनीथ, बिनीथ का मतलब मैंने बताया था अंडर, मतलब नीचे। और भी है इसकी वर्ड मीनिंग, मैं आपको बता देता हूँ सारी। तो चलिए देखिए, ग्रेट एक्सपेंस दिया है। ग्रेट एक्सपेंस का मतलब मैंने बताया था एक्सेसिव वेस्टिडिटी, अथा या अत्यधिक विस्तार, मैंने आपको बताया था, विशाल विस्तार बताया था, तो अत्यधिक या विशाल बात एक ही है। स्ट्रेच्ड का मतलब मैंने आपको बताया था एक्सटेंडेड, मतलब फैला हुआ। सर्टेन का मतलब मैंने आपको बताया था श्योर, मतलब विश्वास होना या निश्चित होना। सपोर्ट का मतलब मैंने असिस्ट बताया था, यहाँ क्या मतलब साथ देना या सहारा देना, ठीक है। मस्टर, मस्टर का मतलब मैंने बताया था टू गैदर, मतलब जुटाना या इकट्ठा करना। करेज का मतलब मैंने आपको क्या बताया था, ब्रेवरी बताया था, साहस बताया था। और देख लीजिए, प्लंज का मतलब ए जंप, मतलब छलांग।
श्रीली का मतलब मैंने आपको बताया था हाई एंड अनप्लीजेंट वॉइस, कह रहे हैं कि तीव्र कर्कश आवाज़, ठीक है। अपब्रेडिंग का मतलब मैंने आपको बताया था स्कॉल्डिंग, मतलब डांटना, फटकारना, स्कॉल्डिंग करना, ठीक है। और थ्रेटनिंग का मतलब मैंने आपको बताया था कि धमकी देते हुए। और स्टार्व का मतलब मैंने आपको क्या बताया था, बी हंग्री, मतलब भूखा रहना। तो ये थी आपकी फर्स्ट पैराग्राफ से संबंधित वर्ड मीनिंग जो मैंने आपको समझा दी है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पैराग्राफ पर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर टू देखिए। That was twenty four hours ago, कह रहे कि that means वह, वाज मीन्स थी, twenty four hours, twenty four hours मतलब चौबीस घंटे, और एगो का मतलब क्या होता है, बिफोर होता है पहले। कह रहे हैं कि वह बात चौबीस घंटे पहले की थी। सिंस then, since then का मतलब तब से। नोबडी कह रहे हैं कि कोई भी नहीं, हैड कम कह रहे हैं कि आया था, नियर हिम कह रहे हैं कि उसके नज़दीक या उसके पास। कह रहे हैं कि वह बात चौबीस घंटे पहले की थी, तब से कोई भी उसके नज़दीक नहीं आया था। किसके? नन्हे सीगल के, क्योंकि उसके माता-पिता ने उसको डांटा फटकारा था और उसे धमकी दी थी कि जब तक वह उड़ेगा नहीं तब तक उसको खाना नहीं दिया जाएगा। आगे देखिए, the day before, the day before का मतलब होता है पिछले या एक दिन पहले। The day before कह रहे हैं कि पिछले, ऑल डे लॉन्ग कह रहे हैं कि पूरा दिन, कह रहे हैं कि पिछले पूरा दिन, ही हैड वाच्ड कह रहे हैं कि उसने देखा था, हिज पेरेंट्स कह रहे हैं कि अपने माता-पिता को, flying कह रहे हैं कि उड़ते हुए, अबाउट विद हिज ब्रदर्स कह रहे हैं कि अपने भाइयों के साथ, एंड सिस्टर और कह रहे हैं कि अपनी बहन के साथ। कह रहे हैं कि पिछले पूरा दिन उसने अपने माता-पिता को अपने भाइयों और बहन के साथ उड़ते हुए देखा था। परफेक्टिंग देम उन्हें परिपूर्ण करते हुए, in the art of flight कह रहे हैं कि उड़ने की कला में, कह रहे हैं कि उड़ने की कला में उन्हें परिपूर्ण करते हुए, कह रहे हैं कि अपने भाइयों को और अपनी बहन को, अपने माता-पिता को उसने एक दिन पहले क्या देखा था, उड़ते हुए देखा था। टीचिंग सिखाते हुए, देम उन्हें, how to skim कि कैसे ऊपर से निकला जाता है, the waves कह रहे हैं कि लहरों के, कह रहे हैं कि ये सिखाते हुए कि लहरों के ऊपर से कैसे गुजरा जाता है, एंड और how to dive और कैसे डुबकी लगाई जाती है, फॉर फिश कह रहे हैं कि मछली पकड़ने के लिए, और कैसे मछली पकड़ने के लिए डुबकी लगाई जाती है और कैसे लहरों के ऊपर से गुजरा जाता है। कहने का मतलब ये सिखाते हुए और उड़ने की कला में परिपूर्ण करते हुए अपने भाइयों और बहन को अपने माता पिता के साथ उड़ते हुए, कह रहे हैं कि पिछले पूरे दिन उसने क्या किया था, उन्हें वॉच्ड किया था, देखा था। आगे देखिए, He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it. कह रहे हैं कि ही मीन्स उसने, हैड इनफैक्ट, इनफैक्ट का मतलब वास्तव में, कह रहे हैं कि उसने वास्तव में सीन, कह रहे हैं कि देखा था, हिज ओल्डर ब्रदर, कह रहे हैं कि अपने बड़े भाई को, कह रहे हैं कि उसने वास्तव में अपने बड़े भाई को देखा था, कैच कह रहे हैं कि पकड़ते हुए, हिज अपनी, फर्स्ट कह रहे हैं कि पहली, हायरिंग, हेरिंग, हेरिंग का मतलब होता है हिलसा मछली, कह रहे हैं कि हिलसा मछली को पकड़ते हुए, एंड डिब्योर और निगलते हुए, it means इसे, कह रहे हैं कि उसने वास्तव में अपने बड़े भाई को पहली बार हिलसा मछली पकड़ते हुए और उसे निगलते हुए क्या किया था, देखा था। स्टैंडिंग ऑन ए रॉक, कह रहे हैं कि एक चट्टान पर खड़े हुए, वाइल हिज पेरेंट्स, कह रहे हैं कि तभी उसके माता-पिता ने सर्कल्ड अराउंड, सर्कल्ड का मतलब चक्कर लगाना, अराउंड मतलब चारों ओर, कह रहे हैं कि तभी उसके माता-पिता ने उसके चारों ओर चक्कर लगाया, रेजिंग ए प्राउड केकल, कह रहे हैं कि गर्व के साथ कूकू करते हुए, कह रहे हैं कि तभी उसके माता-पिता ने उसके चारों ओर, कह रहे हैं कि गर्व से कूकू करते हुए क्या लगाया, एक चक्कर लगाया। आगे देखिए, एंड ऑल द मॉर्निंग, कह रहे हैं कि और पूरी सुबह, द होल फैमिली, कह रहे हैं कि उसका समस्त परिवार, हैड वॉक्ड अबाउट, कह रहे हैं कि टहलता रहा, ऑन द बिग प्लेट्यू, कह रहे हैं कि बड़े पठार पर, कह रहे हैं कि और पूरी सुबह उसका समस्त परिवार, कह रहे हैं कि एक बड़े पठार पर क्या करता रहा, टहलता रहा। अब वो पठार किसका था तो देखिए, midway down the opposite cliff, कह रहे हैं कि सामने वाली खड़ी चट्टान के बीच में, कह रहे हैं कि सामने वाली खड़ी चट्टान के बीच में जो बड़ा पठार था उस पर पूरी सुबह उसका समस्त परिवार टहलता रहा। और कैसे टहलता रहा, taunting him with his cowardice, कह रहे हैं कि उसकी कायरता पर टॉन्टिंग करते हुए, कहने का मतलब तंज कसते हुए, कह रहे हैं कि और उसका, कह रहे हैं कि और पूरी सुबह उसका समस्त परिवार, कह रहे हैं कि उसकी कायरता पर तंज कसते हुए, कह रहे हैं कि उस बड़े पठार पर, कह रहे हैं कि जो चट्टान के बीच में बना हुआ था उस पर क्या करता रहा, टहलता रहा। अब मैं आपके लिए पूरा लाइन बाय लाइन अर्थ बता दे रहा हूँ एक बार फिर से देखिए।
और पूरी सुबह समस्त परिवार उसकी कायरता पर तंज कसते हुए सामने वाली खड़ी चट्टान के बीच में विशाल पठार पर क्या करता रहा? टहलता रहा। तो इसकी वर्ड मीनिंग देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए देखिए वर्ड मीनिंग। वॉच्ड का मतलब मैंने बताया था टू लुक अटेंटिवली, कहने का मतलब देखा। और flying अबाउट का मतलब मैंने बताया था उड़ते हुए। परफेक्टिंग का मतलब मैंने बताया था परिपूर्ण करते हुए। स्किम का मतलब मैंने बताया था किसी सतह के ऊपर से निकलना, मैंने आपको बताया था। इनफैक्ट का मतलब एक्चुअली होता है, जिसे हम वास्तव में कहते हैं। हेरिंग का मतलब होता है a soft finned sea fish, कहने का मतलब हिलसा मछली को हम हेरिंग कहते हैं। और डेवियोर का मतलब मैंने बताया था निगलना, गैवल ईट क्विकली मतलब जल्दी से क्विकली खाना, किसी चीज़ को निगलना। प्राउड, प्राउड का मतलब मैंने बताया था हैविंग डिग्निटी, यहाँ गर्वीली या गर्व, गर्व से मैंने आपको बताया था। आगे देखिए कैकल, कैकल का मतलब मैंने बताया था the sound of seagull, मतलब कुकू की आवाज़, सीगल पक्षी का जो आवाज़ साउंड होता है वो कुकू का होता है। वॉक अबाउट का मतलब मैंने आपको बताया था स्ट्रॉल मतलब टहलना, वॉक करना। और प्लेटो का मतलब मैंने आपको बताया था a large high area of flat land, कह रहे हैं कि एक बहुत बड़ा क्षेत्र फ्लैट मतलब समतल, क्या मतलब होता है इसका? पठार कहते हैं इसे। क्या मतलब होता है इसका? पठार होता है, मैंने आपको बताया था। अपोजिट का मतलब क्या होता है? On the other side of something, कह रहे हैं कि सामने वाली, ठीक है, सामने वाली चट्टान पर मैंने आपको बताया था। क्लिफ, क्लिफ का मतलब मैंने बताया था ए स्टीप रॉक, रॉक मतलब वही चट्टान, खड़ी चट्टान। टॉन्टिंग का मतलब मैंने आपको बताया था जिबिंग एट, गिविंग एट, कहने का मतलब पर तंज कसते हुए, पर ताना कसते हुए, बात बताया था मैंने। कवाडिस का मतलब मैंने आपको बताया था टिमिडिटी मतलब कायरता, ठीक है। अब चलते हैं अगले पैराग्राफ की ओर, तो चलिए पैराग्राफ नंबर तीन देख लीजिए। The sun was now ascending the sky, the sun means Suraj, was means था, now means अब, असेंडिंग का मतलब होता है चढ़ना, द स्काई मतलब आकाश, और असेंडिंग में I N G जुड़ी हुई है तो पास्ट कंटिन्यूअस है क्योंकि वाज लगा हुआ है। कह रहे हैं कि सूरज आकाश में अब चढ़ रहा था, या कह रहे हैं कि सूरज आकाश में चढ़ता जा रहा था, ब्लेजिंग, और कह रहे हैं कि चमक रहा था ऑन his लेज, कह रहे हैं कि उसकी चट्टान पर। कह रहे हैं कि सूरज आकाश में चढ़ता जा रहा था और उसकी चट्टान पर क्या कर रहा था? चमक रहा था। दैट फेस्ड द साउथ, कह रहे हैं कि that means जिसका, फेस्ड मीन्स मुख या चेहरा, द साउथ कह रहे हैं कि दक्षिण की ओर था। कह रहे हैं कि जिसका मुख दक्षिण की ओर था, कह रहे हैं कि सूरज अब आकाश में चढ़ता जा रहा था और उसकी चट्टान पर चमक रहा था और उसका मुख जो है दक्षिण की ओर था। ही फेल्ट द हीट, कह रहे हैं कि उसने हीट को फेल्ट किया, कह रहे हैं कि उसने गर्मी को महसूस किया, बिकॉज क्योंकि He had not eaten since, कह रहे हैं कि उसने कुछ नहीं खाया था, द प्रीवियस, कह रहे हैं कि पिछली, और नाइटफॉल का मतलब वही रात्रि, कह रहे हैं कि उसने पिछली रात्रि से कुछ नहीं खाया था। कह रहे हैं कि उसने गर्मी महसूस की क्योंकि उसने पिछली रात्रि से कुछ नहीं खाया था, क्योंकि उसके माता-पिता ने जो है उसे डांटा फटकारा था और धमकी भी दी थी कि जब तक वो उड़ेगा नहीं तब तक उसे खाना नहीं दिया जाएगा। तो उसके माता-पिता जो है उसके सामने वाली जो चट्टान थी बड़ी, उस पर खड़े होकर जो है पठार पर टहलते रहे और उसे देखते रहे। आगे देखिए, he stepped slowly out to the brink of the ledge. कह रहे हैं ही मीन्स वह, स्टेप्ड कह रहे हैं कि आगे बढ़ा या आगे गया, स्लोली कह रहे हैं कि धीरे से, आउट टू द ब्रिंक कह रहे हैं कि किनारे पर, ऑफ द लेज कह रहे हैं कि चट्टान की, वह धीरे से चट्टान के किनारे तक गया, एंड और स्टैंडिंग कह रहे हैं कि खड़ा हो गया, ऑन वन लेग कह रहे हैं कि एक टांग पर, और एक टांग पर खड़ा हो गया, विद द अदर लेग और दूसरी टांग, हिडन छिपा ली, अंडर नीचे, हिज विंग कह रहे हैं कि अपने पंख के नीचे, और दूसरी टांग अपने पंख के नीचे छिपा ली। ही क्लोज्ड वन आई, उसने एक आंख बंद की, क्लोज की, देन द अदर फिर दूसरी बंद की, एंड प्रिटेंडेड और नाटक किया या बहाना बनाया, टू बी फॉलिंग एस्लीप कह रहे हैं कि सोने का, और सोने का बहाना बनाया। कह रहे हैं कि वह धीरे से चट्टान के किनारे तक गया और एक टांग पर खड़े होकर दूसरी टांग को अपने पंख के नीचे छुपाकर एक आंख बंद की, उसके बाद दूसरी, तथा सोने का नाटक किया। आगे देखिए, still they took no notice of him, कह रहे हैं स्टिल फिर भी, दे मीन्स उन्होंने, टुक नो नोटिस, नोटिस का मतलब होता है ध्यान देना, ऑफ हिम मतलब उसकी ओर, कह रहे हैं कि फिर भी उन्होंने उसकी ओर ध्यान नहीं दिया। He saw his two brothers and his sister, कह रहे हैं कि ही मीन्स उसने, सा मीन्स देखा, हिज टू ब्रदर्स कह रहे हैं कि अपने दोनों भाइयों को, एंड हिज सिस्टर और अपनी बहन को, कह रहे हैं कि उसने अपने दोनों भाइयों और अपनी बहन को देखा, लाइंग लेटे हुए, ऑन द प्लेट्यू, प्लेट्यू का मतलब मैंने आपको बताया था पठार पर। कह रहे हैं कि उसने अपने दोनों भाई और अपनी बहन को पठार पर लेटे हुए देखा। डोजिंग, डोजिंग का मतलब वही झपकी लेना या सोना, कह रहे हैं कि डोजिंग सोते हुए, विद their heads, कह रहे हैं कि अपने सरों को संक छिपाए हुए, इनटू their necks, कह रहे हैं कि अपनी गर्दनों में, कह रहे हैं कि अपनी गर्दनों में अपने सरों को छिपाए हुए उसने अपने दोनों भाइयों को और अपनी बहन को कह रहे हैं कि पठार के ऊपर सोते हुए देखा। अब मैं आपको एक बार फिर से यहाँ से यहाँ तक का अर्थ बता देता हूँ, तो देखिए क्या कहना चाह रहा है राइटर। उसने अपने दोनों भाइयों तथा अपनी बहन को अपनी गर्दनों में अपने सरों को छिपाकर पठार पर लेटे हुए देखा। आगे देखिए, his father was preening the feathers on his white back. कह रहे हैं his father उसके पिता, वाज प्रीनिंग कह रहे हैं कि संवार रहे थे, the feathers कह रहे हैं कि पंखों को, फीदर्स का मतलब क्या होते हैं, विंग्स होते हैं, ठीक है, पंखों को ऑन his white back कह रहे हैं कि अपनी सफ़ेद पीठ पर, कह रहे हैं कि उसके पिता अपनी सफ़ेद पीठ पर पंखों को क्या कर रहे थे, संवार रहे थे। ओनली his mother कह रहे हैं कि केवल उसकी माता ने, वाज लुकिंग एट हिम कह रहे हैं कि उसकी ओर देखा, कह रहे हैं केवल उसकी माता ने उसकी ओर देखा। शी वाज स्टैंडिंग जो खड़ी हुई थी, on a little high hump एक छोटे ऊँचे उभरे हुए भाग पर, ऑन the plateau कह रहे हैं पठार पर, कह रहे हैं कि वह पठार के छोटे ऊँचे और उभरे हुए भाग पर खड़ी थी। हर वाइट ब्रेस्ट कह रहे हैं कि उनकी सफ़ेद ब्रेस्ट, ब्रेस्ट का मतलब क्या होता है, सीना या छाती, कह रहे हैं कि हर वाइट ब्रेस्ट कह रहे हैं कि उनकी सफ़ेद छाती थ्रस्ट फॉरवर्ड कह रहे हैं कि आगे की ओर निकली हुई थी, कह रहे हैं कि उनकी सफ़ेद छाती जो थी वो आगे की ओर निकली हुई थी। कौन, किसकी छाती, उसकी माँ की, ठीक है। आगे देखिए, now and again, now and again का मतलब होता है समय समय पर, कह रहे हैं कि now and again कह रहे हैं समय समय पर, सी वह कौन, नन्हे सीगल की माँ, कह रहे हैं कि वह टोर का मतलब टीयर मतलब फाड़ रही थी, कह रहे हैं सी मीन्स वह टोर फाड़ रही थी एट ए पीस, कह रहे हैं कि टुकड़े को ऑफ ऑफ फिश, कह रहे हैं कि मछली के, कह रहे हैं समय समय पर वह मछली के टुकड़े को फाड़ रही थी। दैट ले जो पड़ा हुआ था, ले का मतलब लेटा हुआ है, पड़ा होना, जो पड़ा हुआ था एट हर फीट, कह रहे हैं कि उसके पैरों में, कह रहे हैं समय समय पर वह मछली के टुकड़े को फाड़ रही थी जो उसके पैरों में पड़ा हुआ था। एंड then scraped, और फिर स्क्रैप्ड का मतलब होता है खुरचना, और फिर खुरच रही थी ईच साइड, कह रहे हैं कि प्रत्येक साइड को ऑफ हर वीक, कह रहे हैं कि अपनी चोंच से ऑन the rock, कह रहे हैं कि चट्टान पर, कह रहे हैं कि समय समय पर वह मछली के एक टुकड़े को फाड़ रही थी जो उसके पैरों में पड़ा हुआ था, और चट्टान पर अपनी चोंच से प्रत्येक साइड को खुरच रही थी, अर्थात रगड़कर साफ कर रही थी। The sight of the food maddened him. The sight मतलब दृश्य ने, ऑफ द फूड कह रहे हैं कि भोजन के, कह रहे हैं कि भोजन के इस दृश्य ने मैडेंड मतलब पागल कर दिया, हिम मीन्स उसे, कह रहे हैं कि भोजन के इस दृश्य ने उसे पागल कर दिया, क्योंकि वह जो है अपनी माँ को देख रहा था, वो मछली के लिए क्या कर रही थी, खुरच रही थी और क्या कर रही थी, और फाड़ रही थी। तो इस दृश्य ने जो है उसे पागल कर दिया। How he loved to tear food, how कह रहे हैं कि कितना, ही मीन्स उसे, लव्ड प्रिय था, टू टीयर फूड कह रहे हैं कि भोजन को फाड़ना, कह रहे हैं कि उसे भोजन को फाड़ना कितना प्रिय था। दैट वे कह रहे हैं कि उस तरीके से, कह रहे हैं कि जिस तरीके से उसकी माँ फाड़ रही थी, कह रहे हैं कि उस तरीके से भोजन को फाड़ना उसे कितना प्रिय था। और स्क्रैपिंग हिज बीक कह रहे हैं कि और उसकी चोंच से खुरचना, कह रहे हैं कि उसके लिए प्रिय था। नाउ एंड अगेन कह रहे हैं कि समय समय पर, और कह रहे हैं समय समय पर अपनी चोंच से उसको खुरचना और अपने भोजन को फाड़ना, कह रहे हैं कि उसे कितना प्रिय था। टू वेट इट कह रहे हैं कि और अपनी चोंच को तेज करना, कह रहे हैं कि और अपनी चोंच को तेज करना। अब मैं आपके लिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक का पूरा अर्थ बता देता हूँ। तो देखिए, भोजन के इस दृश्य ने उसे मतलब नन्हे सीगल को पागल कर दिया। नन्हे सीगल को उस तरीके से भोजन फाड़ना, अपनी चोंच को तेज करने के लिए उसे खुरचना कितना प्रिय था। तो अब इसके वर्ड मीनिंग पर चलते हैं दोस्तों। तो चलिए देखिए वर्ड मीनिंग। असेंडिंग का मतलब मैंने बताया था मूविंग अपवर्ड, यहाँ ऊपर चढ़ने के लिए लगाया गया है। ब्लेजिंग का मतलब मैंने बताया था शाइनिंग ब्राइटली मतलब चमकना। हीट का मतलब मैंने वार्मथ बताया था मतलब गर्मी। और स्लोली का मतलब मैंने स्टीडली मतलब धीरे से। हिडन का मतलब मैंने बताया था कंसील्ड मतलब गुप्त रूप से या छुपा हुआ। अंडर का मतलब मैंने बताया था विनीथ मतलब नीचे। और विंग का मतलब मैंने फीदर बताया था मतलब पंख। और प्रिटेंडेंट का मतलब बताया था फेंड सोड फॉल्सली मतलब बहाना किया या नाटक किया। आगे देखिए, फॉलिंग अस्लीप का मतलब मैंने बताया था स्लीप मतलब सोना, झपकी लेना। टुक नो नोटिस का मतलब मैंने आपको बताया था डिड नॉट पे अटेंशन मतलब ध्यान नहीं देना, ध्यान नहीं दिया। डोजिंग का मतलब मैंने आपको बताया था हाफ स्लीपिंग मतलब ऊँघते हुए मतलब सोना, ठीक है, झपकी लेना। संक का मतलब मैंने बताया था सबमर्ज्ड मतलब डूबना।
और प्रीनिंग का मतलब मैंने आपको बताया था making an effort to maintain feathers, मतलब यहाँ संवारना है, मतलब फीदर्स मतलब अपने पंखों को संवारना, मतलब, अ, संवारना, वही प्रीनिंग करना। फीदर्स का मतलब होता है फेदर्स जिसे बोलते हैं, विंग्स मतलब पंख। हम्प का मतलब मैंने बताया था a rounded raised mass of earth, कह रहे हैं कि ऊँचा उभरा भाग। और थ्रस्ट का मतलब थ्रस्ट फॉरवर्ड का मतलब मैंने आपको बताया था आगे की ओर निकलना। आगे चलिए, now and again, now and again का मतलब फ्रॉम टाइम टू टाइम मैंने बताया था, समय समय पर या जब तक, ठीक है। टोर का मतलब मैंने आपको बताया था पुल्ड अपार्ट, मतलब फाड़ देना, किसी चीज़ को अलग कर देना। साइट का मतलब मैंने सीन बताया था, दृश्य बताया था आपके लिए। और मैडेंट का मतलब मेड मैड, मतलब पागल कर देना, मैंने आपको बताया था। टू वेट का मतलब मैंने आपको बताया था शार्पन, मतलब तेज करना, अपनी चोंच को तेज करना मैंने आपको बताया था सेंटेंस जब पढ़ाया था ये मैंने पैराग्राफ। अब चलते हैं हम चौथा पैराग्राफ की ओर, तो चलिए। गा गा गा, he cried begging her to bring him some food. गा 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 मतलब एक आवाज़ है सीगल पक्षी की, तो देखिए ही क्राइड वह चिल्लाया, वेगिंग का मतलब होता है भीख मांगना, यहाँ पर विनती करना है। कह रहे हैं कि ही मीन्स वह क्राइड चिल्लाया, वेगिंग कह रहे हैं कि विनती करते हुए हर, कह रहे हैं कि उससे, ही यहाँ पर नन्हे सीगल के लिए लगाया गया है और हर उसकी माता के लिए लगाया गया है। कह रहे हैं कि नन्हा सीगल अपनी माता से विनती करते हुए चिल्लाया, टू ब्रिंग हिम कह रहे हैं अपने लिए लाने के लिए, सम फूड कह रहे हैं कि कुछ भोजन। कह रहे हैं कि नन्हा सीगल अपनी माता से अपने लिए कुछ भोजन लाने के लिए विनती करते हुए गा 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 चिल्लाया। अब उसकी माँ उसका उपहास करती है, मतलब हँसी बनाती है, तो देखिए कैसे। गा कोल हा, सी स्क्रीम्ड, वह चिल्लाई, बैक कह रहे हैं कि वापस, डेरिसिवली, डेरिसिवली का मतलब होता है उपहास करते हुए या हँसी बनाते हुए। कह रहे हैं कि उसकी माता वापस उसकी हँसी बनाते हुए चिल्लाई, गा कोल हा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, but he kept calling plaintively, what means लेकिन ही मीन्स वह केप्ट कॉलिंग कह रहे हैं कि पुकारता रहा। प्लेंटिवली का मतलब होता है कि शोकाकुल होकर या दुखी होकर, परंतु वह दुखी होकर पुकारता रहा या शोकाकुल होकर वह पुकारता रहा, मतलब चिल्लाता रहा, गा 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 करता रहा माता के लिए। And after a minute और सो, और कह रहे हैं कि एक या दो मिनट के बाद ही अटर्ड ए जॉयफुल स्क्रीम, कह रहे हैं कि उसने एक आनंदपूर्ण स्क्रीम का मतलब होता है चीख मारना, कह रहे हैं कि और उसने एक या दो मिनट बाद एक आनंदपूर्ण चीख मारी।
His mother had picked up a piece of the fish. कह रहे हैं कि his means उसकी, मदर मीन्स माता ने, हैड पिक्ड अप कह रहे हैं कि उठाए थे, ए पीस कह रहे हैं कि एक टुकड़ा, ऑफ द फिश कह रहे हैं कि मछली का। हिज मदर कह रहे हैं कि उसकी माता ने, हैड पिक्ड अप कह रहे हैं कि उठाया, ए पीस कह रहे हैं एक टुकड़ा, ऑफ द फिश कह रहे हैं कि मछली का। कह रहे हैं कि उसकी माता ने जब एक मछली का टुकड़ा उठाया तो उसने क्या किया था, एक आनंदपूर्ण चीख मारी। एंड वाज flying और उड़ रही थी, अक्रॉस टू हिम कह रहे हैं कि उसकी ओर, विद इट, इट मतलब वही मछली का टुकड़ा, और कह रहे हैं कि मछली के टुकड़े के साथ उसकी ओर उड़ रही थी। कहने का मतलब उसकी माँ ने मछली का एक टुकड़ा उठाया और उसकी ओर क्या कर रही थी, उस मछली के टुकड़े को लेकर कह रहे हैं कि उड़ उड़ रही थी, कह रहे हैं कि उड़ रही थी। ये देखकर जो है उसने एक या दो मिनट बाद जो है सीगल ने क्या किया, आनंदपूर्ण चीख मारी। He leaned out eagerly, he means वह, लीन्ड मीन्स झुका, आउट मीन्स बाहर की ओर, ईगरली मतलब उत्सुकता पूर्वक। कह रहे हैं कि वह उत्सुकता पूर्वक आगे की ओर झुका, टैपिंग कह रहे हैं कि थपथपाते हुए, द रॉक कह रहे हैं कि चट्टान को, विद हिज फीट कह रहे हैं कि अपने पैरों से, कह रहे हैं अपने पैरों से चट्टान को थपथपाते हुए वह उत्सुकता पूर्वक आगे की ओर बढ़ा, ट्राइंग टू गेट नियरर और पास जाने की प्रयास किया, पास जाने की कोशिश की, टू हर कह रहे हैं कि अपनी माता के, कह रहे हैं कि और अपनी माता के पास जाने का प्रयत्न किया, कोशिश की, ठीक है। एज कह रहे हैं कि जैसा कि सी फ्लू अक्रॉस, जैसा कि उसकी माँ या वह उसके ऊपर उड़ रही थी, तो उसने क्या किया, तो उसने जो है अपनी माँ के पास जाने का प्रयत्न किया, प्रयास किया, अपने पैरों को, अपने पैरों से चट्टान को थपथपाया और वह जो है उत्सुकता से कह रहे हैं कि आगे की ओर झुका। आगे देखिए, but when she was just opposite to him, परंतु जब वह ठीक उसके सामने थी, अपोजिट में थी, सी हाल्टेड, हाल्टेड का मतलब होता है हल्ट लेना, मतलब रुकना, तो वह रुक गई। हर विंग्स, उसके पंख मोशनलेस मतलब गतिहीन हो गए। उसके पंख कैसे हो गए, गतिहीन हो गए। द पीस ऑफ फिश कह रहे हैं कि मछली का टुकड़ा, इन हर बीक कह रहे हैं कि उसकी चोंच का, कह रहे हैं कि उसकी चोंच का मछली का टुकड़ा ऑलमोस्ट कह रहे हैं लगभग विद इन रीच कह रहे हैं कि पहुंच में था, ऑफ हिज बीक कह रहे हैं कि उसकी चोंच के, कह रहे हैं कि उसकी चोंच की पहुंच में था, कह रहे हैं कि उसकी चोंच का मछली का टुकड़ा लगभग नन्हे सीगल की चोंच की पहुंच में था। अब मैं आपके लिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का अर्थ बता देता हूँ ताकि आप समझ जाएंगे। तो देखिए, लेकिन जब वह उसके एकदम सामने थी वह रुक गई। उसके पंख गतिहीन थे। कहने का मतलब किसके? नन्हे सीगल की माँ के। कह रहे हैं कि नन्हे सीगल की माँ के पंख जो थे गतिहीन थे और उसकी चोंच वाला मछली का टुकड़ा लगभग नन्हे सीगल की चोंच की पहुंच में था। आगे देखिए, He waited a moment in surprise. Surprise का मतलब होता है आश्चर्यचकित होकर। कह रहे हैं आश्चर्यचकित होकर, ही मीन्स उसने, वेटेड कह रहे हैं कि इंतज़ार किया, ए मोमेंट कह रहे हैं कि एक क्षण। कह रहे हैं कि आश्चर्यचकित होकर उसने एक क्षण इंतज़ार किया, एक पल इंतज़ार किया। वांडरिंग कह रहे हैं कि हैरान होते हुए, why she did not come nearer. कह रहे हैं why means क्यों, सी मीन्स वह, did not means नहीं, कम मीन्स आई, नियरर का मतलब होता है और अधिक पास। कह रहे हैं कि आश्चर्यचकित उसने, कह रहे हैं कि आश्चर्यचकित होकर उसने एक क्षण इंतजार किया और हैरान होते हुए सोचा कि वह उसके और अधिक पास क्यों नहीं आई। एंड then और तब, मैडेंड बाय हंगर कह रहे हैं कि भूख से पागल होकर, ही डाइव्ड एट the fish कह रहे हैं कि उसने मछली की तरफ छलांग लगाई। विद ए लाउड स्क्रीम कह रहे हैं कि एक तेज चीख के साथ, he fell outwards and downwards into space. He means वह, फेल मीन्स गिर गया, आउटवार्ड्स का मतलब होता है बाहर की ओर, एंड मीन्स और, डाउनवार्ड्स का मतलब होता है नीचे की ओर, इनटू स्पेस, स्पेस का मतलब अंतरिक्ष होता है, यहाँ पर हवा में। कह रहे हैं कि और वह हवा में बाहर की ओर एंड और नीचे क्या हो पड़ा, गिर पड़ा। कह रहे हैं कि वह हवा में बाहर की ओर तथा नीचे गिर पड़ा। ठीक है। Then a monstrous terror seized him. Then means फिर, ए मीन्स एक, मॉन्स्ट्रस कह रहे हैं कि एक बहुत बड़े टेरर कह रहे हैं कि भय ने, कह रहे हैं फिर एक बहुत बड़े डर ने, भय ने, सीज्ड कह रहे हैं कि जकड़ लिया, हिम मीन्स उसे, कह रहे हैं फिर एक बहुत बड़े भय ने उसे जकड़ लिया। And his heart stood still और उसका हृदय स्थिर हो गया। ही कुड हियर नथिंग कह रहे हैं कि वह कुछ भी सुन नहीं सकता था। ही मीन्स वह, कुड मीन्स सकता था, हियर मीन्स सुन, नथिंग मीन्स कुछ भी नहीं। कह रहे हैं वह कुछ भी नहीं सुन सकता था।
तो विद्यार्थियों, कहानी आपको बहुत अच्छी लग रही होगी। वर्ड मीनिंग देख लीजिए इसकी। बेगिंग का मतलब क्या होता है? रिक्वेस्टिंग मतलब विनती करना, मैंने आपको बताया था। स्क्रीम्ड का मतलब मैंने बताया था क्राइड मतलब चिल्लाना। और डेरिसिवली का मतलब मैंने बताया था in a manner showing someone that she he is stupid, कहने का मतलब उपहास करते हुए, ठीक है। और प्लेंटिवली का मतलब मैंने बताया था इन ए सोरोफुल मैनर मतलब शोकाकुल होकर। जॉयफुल का मतलब मैंने बताया था वेरी हैप्पी मतलब आनंदपूर्ण, ठीक है। स्क्रीम का मतलब मैंने बताया था क्राई मतलब चीखना। पिक्ड अप का मतलब होता है लिफ्टेड मतलब उठाना किसी चीज़ के लिए। एक्रॉस का मतलब होता है टूवर्ड्स मतलब की ओर। आगे देखिए, लीन्ड, लीन्ड का मतलब मैंने स्टूप बताया था मतलब झुका हुआ। ईगरली का मतलब मैंने अनेक्सली बताया था उत्सुकता से। टैपिंग का मतलब मैंने पार्टिंग बताया था मतलब थपथपाना। नियरर का मतलब क्लोजर और पास, अधिक नज़दीक मैंने आपको बताया था। जस्ट का मतलब मैंने आपको बताया था बिल्कुल एकदम ठीक। हाल्टेड का मतलब मैंने आपको बताया था स्टॉप्ड मतलब रुक गई या रुकी। मोशनलेस का मतलब मैंने स्टिल बताया था गतिहीन या स्तर, गतिहीन या स्थिर बताया था मैंने आपको। ऑलमोस्ट का मतलब मैंने आपको बताया था वेरी नियरली मतलब लगभग। विद इन रीच का मतलब मैंने आपको बताया था close enough to be touched, पहुँच में होना। मूवमेंट का मतलब मैंने बताया था ये शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम मतलब क्षण या पल। आगे देखिए, सरप्राइज का मतलब मैंने आपको बताया था वंडर मतलब आश्चर्य। वंडरिंग का मतलब मैंने सरप्राइजिंग बताया था हैरान होते हुए। लाउड का मतलब मैंने आपको बताया था नॉइसी मतलब तेज ऊंची। आउटवर्ड्स का मतलब मैंने आपको बताया था इन एक्सटीरियर डायरेक्शन मतलब बाहर की ओर। डाउनवर्ड्स का मतलब मैंने आपको बताया था टूवर्ड्स डाउन मतलब नीचे की ओर। स्पेस का मतलब मैंने बताया था इन द एयर, कह रहे कि अंतरिक्ष में यानी कि हवा में। टेरर का मतलब मैंने फियर बताया था डर या भय। और सीट का मतलब कॉट होल्ड बताया था जकड़ लेना, ठीक है। और स्टिल का मतलब मैंने आपको बताया था मोशनलेस मतलब स्थिर या गतिहीन। तो विद्यार्थियों ये थी आपकी वर्ड मीनिंग। पैराग्राफ नंबर फाइव देख लीजिए। हमने पैराग्राफ नंबर चार में पढ़ा था कि नन्हे सीगल ने जो है मछली के टुकड़े के लिए जो है छलांग लगा दी है, वो उड़ना नहीं जानता है। फिर क्या हुआ तो देखिए, but it only lasted a minute, लेकिन ऐसा मात्र एक मिनट ही रहा। द नेक्स्ट मोमेंट कह रहे हैं कि अगले पल अगले क्षण, ही फेल्ट कह रहे हैं कि उसने महसूस किया, हिज विंग्स कह रहे हैं कि अपने पंखों को स्प्रीड आउटवर्ड्स कह रहे हैं कि बाहर की ओर फैला हुआ, कह रहे हैं कि अगले क्षण ही उसने अपने पंखों को बाहर की ओर फैला हुआ क्या किया, फेल्ट किया, महसूस किया। द विंड कह रहे हैं कि हवा, रस्ट अगेंस्ट कह रहे हैं कि टकराई, हिज ब्रीस्ट फीदर्स कह रहे हैं कि उस, उसके वक्ष के पंखों से।
कह रहे हैं कि उसके वक्ष के पंखों से, ब्रेस्ट का मतलब छाती होता है और वक्ष भी हम कहते हैं। कह रहे हैं कि हवा उसके वक्ष के पंखों से जो है टकराई, देन और फिर अंडर हिज स्टोमच, कह रहे हैं कि उसके पेट के नीचे टकराई, एंड अगेंस्ट हिज विंग्स, और उसके पंखों से टकराई। He could feel the tips of his wings, कह रहे हैं ही मीन्स वह, could means सकता था, फील मीन्स महसूस कर, कह रहे हैं वह महसूस कर सकता था द टिप्स, कह रहे हैं सिरों को, ऑफ हिज विंग्स, कह रहे हैं कि अपने पंखों के। टिप्स का मतलब क्या है? सिरो, सिरा होता है, सिरा। मैं आपको वर्ड मीनिंग बताऊं तब आपको पता पड़ जाएगा। कह रहे हैं कि वह अपने पंखों के सिरों से महसूस कर सकता था, कटिंग थ्रू द एयर, कह रहे हैं कि हवा को काटते हुए, कह रहे हैं कि वह हवा को चीरते हुए, काटते हुए अपने पंखों के सिरों से क्या कर सकता था? महसूस कर सकता था। आगे देखिए, he was not falling headlong now. He means वह, वाज मीन्स था, नॉट मीन्स नहीं, फॉलिंग गिर रहा था, हेड लॉन्ग नाउ, हेड लॉन्ग का मतलब होता है सर के बल, नाउ मीन्स अब। कह रहे हैं कि वह अब सर के बल नहीं गिर रहा था। ही वाज सोरिंग, सोरिंग का मतलब flying, उड़ना। कह रहे हैं कि ही वाज सोरिंग, वह उड़ रहा था, ग्रेजुअली, कह रहे हैं कि धीरे धीरे, डाउनवर्ड्स, कह रहे हैं कि नीचे की ओर, एंड आउटवर्ड्स, और ऊपर की ओर। कह रहे हैं कि वह धीरे धीरे नीचे की ओर तथा ऊपर की ओर क्या कर रहा था? उड़ रहा था। He was no longer afraid, कह रहे हैं कि अब वह भयभीत नहीं था, डरा हुआ नहीं था। He just felt a bit dizzy, कह रहे हैं कि ही मीन्स उसने, जस्ट फेल्ट, कह रहे हैं कि महसूस किया, ए बिट डिजी, ए बिट मतलब थोड़ा सा और डिजी का मतलब होता है संतुलन खोने का आभास। कह रहे हैं कि उसने धीरे धीरे संतुलन खोने का आभास महसूस किया। देन मीन्स फिर, ही मीन्स उसने, फ्लैप्ड कहने मतलब फड़फड़ाए, हिज विंग्स कह रहे हैं कि अपने पंख, कह रहे हैं फिर उसने अपने पंख फड़फड़ाए, वंस कह रहे हैं एक बार, कह रहे हैं कि फिर उसने एक बार फिर अपने पंख फड़फड़ाए, एंड ही सोर्ड, और वह उड़ने लगा, अपवर्ड्स कह रहे हैं कि ऊपर की ओर, कह रहे हैं कि और वह ऊपर की ओर उड़ने लगा। कह रहे हैं कि फिर उसने अपने पंखों को एक बार फड़फड़ाया और कह रहे हैं कि ऊपर की ओर क्या करने लगा? उड़ने लगा या ऊपर की ओर उड़ गया। आगे देखिए क्या हुआ कि अब जब नन्हा सीगल और उसकी माँ आकाश में उड़ रहे हैं तो वो बच्चा जो है बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा है, तो वो गा रहा है, गा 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 कोल हा। ये जो है दोनों लोग गा रहे हैं, उसकी माँ और वो जो है नन्हा सीगल। तो कह रहे हैं कि हिज मदर, कह रहे हैं कि उसकी माता जी सूप्ड पास्ट, कह रहे हैं कि उसके पास से गुजरी। सूप्ड पास्ट हिम का मतलब होता है कि किसी के पास से तेजी से गुजरना। कह रहे हैं कि उसकी माताजी उसके पास से तेजी से गुजरी और दोनों क्या कर रहे थे? गा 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 कोल हा, ये चीज़ जो है वो गा रहे थे। मतलब वो चिड़िया हैं, पक्षी हैं, तो वो जो है एक विशेष प्रकार की आवाज़ खुशी होने पर करते हैं, तो वो लोग दोनों कर रहे थे। हर विंग्स कह रहे हैं कि उसके पंख मेकिंग कह रहे हैं कि कर रहे थे ए लाउड नॉइस, कह रहे हैं कि एक तेज शोर, कह रहे हैं उसके पंख एक तेज शोर मचा रहे थे। He answered her with another scream. He means उसने आंसर्ड उत्तर दिया, हर उसका, किसका, अपनी माँ का। कह रहे हैं कि उसने अपनी माँ का उत्तर दिया विद एनोदर स्क्रीम, कह रहे हैं कि दूसरी चीख के साथ। कह रहे हैं कि उसने अपनी माँ का उत्तर दूसरी चीख के साथ दिया। आगे देखिए, then his father flew over him screaming. कह रहे हैं then means फिर, his father उसके पिता, फ्लू उड़े, ओवर हिम कह रहे हैं उसके ऊपर से, स्क्रीमिंग का मतलब होता है चीखते हुए। कह रहे हैं फिर उसके पिता उसके ऊपर से चीखते हुए उड़ गए या उड़े या गुजरे। He saw his two brothers, उसने अपने दोनों भाइयों को देखा, एंड his sister और अपनी बहन को देखा, flying उड़ते हुए, अराउंड हिम कह रहे हैं कि अपने चारों ओर, करवेटिंग कह रहे हैं कि घोड़े की तरह उछलते हुए। कह रहे हैं कि उसने अपने दोनों भाइयों को और अपनी बहन को अपने चारों ओर घोड़े की तरह उछलते हुए उड़ते हुए देखा। एंड बैंकिंग, और क्या क्या करते हुए देखा, एंड बैंकिंग, और बैंकिंग का मतलब होता है ऊपर नीचे उड़ना, तिरछा उड़ना, तिरछा एक एक पंख तिरछा कर लेते हैं पक्षी, उस तरह से उड़ना। करें एंड बैंकिंग और तिरछा पंख करके उड़ते हुए देखा। एंड सोरिंग एंड डाइविंग, और कह रहे हैं कि छलांग लगाते हुए देखा। अब मैं आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा अर्थ बता देता हूँ ताकि आपके समझ में आ जाए। तब उसके पिता चीखते हुए उसके ऊपर से उड़े। उसने अपने दोनों भाइयों और अपनी बहन को घोड़े की तरह उछलते हुए पंख ऊपर करके ऊपर नीचे उड़ते तथा छलांग लगाते हुए अपने चारों ओर उड़ते देखा। अब इसकी वर्ड मीनिंग की ओर चलते हैं, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। स्प्रेड का मतलब मैंने आपको बताया था, स्प्रेड का मतलब to open a folded thing, मतलब फैलाना किसी चीज़ को। ब्रेस्ट का मतलब मैंने आपको बताया था वस्ट मतलब वक्ष या छाती को भी हम ब्रेस्ट कहते हैं। अगला है स्टमक। स्टमक का मतलब होता है एब्डोमेन का मतलब होता है पेट। टिप्स का मतलब मैंने आपको बताया था सिरा, ठीक है, पंखों के सिरे, सिरे जो होते हैं वो टिप्स मतलब सिरा।
कटिंग थ्रू का मतलब बताया था, कटिंग थ्रू चीरते हुए, ठीक है। हेडलॉन्ग का मतलब मैंने आपको बताया था सिर के बल, और सोरिंग का मतलब मैंने बताया था ऊपर नीचे उड़ना, और ग्रेजुअली का मतलब मैंने आपको बताया था धीरे धीरे। बिट का मतलब मैंने बताया था ये लिटिल मतलब थोड़ा सा। डिजी का मतलब मैंने आपको बताया था अपना संतुलन खोने का आभास होना, अपना संतुलन खोने का आभास होना मैंने आपको बताया था। सोर्ड का मतलब मैंने आपको फ्लू बताया था, उड़ने लगा या उड़ा। और सूप्ड पास्ट का मतलब मैंने आपको बताया था के पास से तेजी से निकली, ठीक है। मैंने आपको बताया कि जो उसकी माँ थी उसके पास से तेजी से निकली। और कर्वेटिंग का मतलब मैंने आपको बताया था घोड़े की तरह उछलना, घोड़े की तरह उछलना। अगली मीनिंग है बैंकिंग। बैंकिंग का मतलब मैंने बताया था एक पंख ऊपर करके उड़ना, मतलब तिरछा उड़ना। देखा होगा आपने पक्षी जो है तिरछे उड़ते हैं, आकाश में देखते होगे तो कलाबाजियाँ करते हैं, अपने पंखों को कभी तिरछा कर लेते हैं कभी सीधा कर लेते हैं, तो उस तरीके से उड़ने को बैंकिंग कहा जाता है। अब चलते हैं अगले पैराग्राफ की ओर। तो चलिए पैराग्राफ नंबर सिक्स देख लीजिए। Then he completely forgot, then means तब, ही मीन्स वह, कंप्लीटली कह रहे हैं पूरी तरह से, फॉरगॉट भूल गया था, दैट की ही मीन्स वह, हैड नॉट ऑलवेज बीन कह रहे हैं कि हमेशा, एबल टू फ्लाई कह रहे हैं कि उड़ने में समर्थ नहीं था। कह रहे हैं कि तब वह भूल गया कि वह हमेशा से उड़ने में समर्थ नहीं था। एंड कमेंडेड हिमसेल्फ, और कह रहे हैं कि स्वयं की प्रशंसा की, टू डाइव कह रहे हैं कि डुबकी लगाने, एंड सोर और कह रहे हैं ऊपर नीचे उड़ने में, एंड कर्व और कह रहे हैं कि मुड़ने में। कह रहे हैं कि उसने खुद की क्या की, प्रशंसा की। कैसे? श्रीकिंग श्रीली कह रहे हैं कि तीव्र कर्कश आवाज में चीखते हुए, कह रहे हैं कि तीव्र कर्कश आवाज में चीखते हुए उसने स्वयं की क्या की, प्रशंसा की। अब मैं यहाँ से यहाँ तक का अर्थ बता देता हूँ। तो देखिए, तब वह पूर्णतः भूल गया कि वह हमेशा से उड़ने में समर्थ नहीं था और उसने गोता लगाने और ऊपर नीचे उड़ने तथा मुड़ने के लिए तीव्र कर्कश आवाज में चीखते हुए स्वयं की क्या की, प्रशंसा की। He was near the sea now, he means वह, वाज मीन्स था, नियर कह रहे हैं नजदीक, द सी मीन्स समुद्र के, now means अब, कह रहे हैं कि वह अब समुद्र के नज़दीक था, पास था। flying उड़ रहा था, स्ट्रेट ओवर इट, स्ट्रेट का मतलब सीधा, ओवर मतलब ऊपर, इट मतलब इस समुद्र का मतलब है, ठीक है। और समुद्र के ऊपर सीधा उड़ रहा था। फेस, फेसिंग, फेसिंग कह रहे हैं कि मुंह किए हुए, स्ट्रेट कह रहे हैं सीधे, आउट ओवर द ओशियन कह रहे हैं कि महासागर के ऊपर, कह रहे हैं कि महासागर के ऊपर सीधा उसकी ओर मुंह किए हुए उसके ऊपर उड़ रहा था। अब वह समुद्र के नज़दीक था। He saw a vast green sea बीनीथ हिम, ही मीन्स उसने सा मीन्स देखा, ए वास्ट मतलब एक विशाल, ग्रीन मीन्स हरा, सी मीन्स समुद्र, बीनीथ मीन्स नीचे, हिम मीन्स अपने। कह रहे हैं कि उसने अपने नीचे एक विशाल हरा समुद्र देखा, with little ridges moving over it, कह रहे हैं विद जिस पर लिटिल, कह रहे हैं कि छोटे छोटे, राइजेस का मतलब होता है टीले, कह रहे हैं कि जिस पर छोटे छोटे टीले मूविंग, कह रहे हैं कि हिल रहे थे, ओवर इट कह रहे हैं कि इसके ऊपर, कह रहे हैं कि इसके ऊपर समुद्र के ऊपर जो है छोटे छोटे टीले क्या कर रहे थे, हिल रहे थे। And he turned his beak, और उसने अपनी चोंच घुमाई, साइडवेज कह रहे हैं कि बगल में, और उसने बगल में अपनी चोंच घुमाई। And cawed amusedly, and cawed amusedly कह रहे हैं और जो है हर्ष से कांव कांव करने लगा। तो मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा अर्थ बता देता हूँ ताकि आपके समझ में आ जाएगा, और वर्ड मीनिंग भी मैं आपको बताऊंगा, फिर आपका क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, अब वह समुद्र के नज़दीक था, सीधा इसके ऊपर महासागर के ऊपर सीधा फैलकर इसकी ओर मुंह किए हुए उड़ रहा था। उसने अपने नीचे एक विशाल हरा समुद्र देखा, इसके ऊपर छोटे छोटे टीले मतलब उन्नत भूभाग हिल रहे थे, और उसने बगल में अपनी चोंच घुमाई तथा हर्ष से कांव कांव करने लगा। यानी कि छोटे छोटे टीले या उन्नत भूभाग भी हम उन्हें कह सकते हैं। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग पर ताकि आपको क्लियर हो जाए स्टैंजा। तो देखिए, देखिए कंप्लीटली का मतलब मैंने बताया था फुली मतलब पूर्णतया। फॉरगॉट का मतलब मैंने बताया था टू फेल टू रिमेंबर मतलब भूल गया। एबल का मतलब मैंने बताया था टू हैव द एबिलिटी का मतलब योग्यता को रखना, समर्थ, ठीक है। कमेंडेड का मतलब मैंने आपको बताया था एप्रिसिएटेड मतलब प्रशंसा की। कर्व का मतलब मैंने बताया टेक ए टर्न मतलब मुड़ना। और श्रीकिंग का मतलब मैंने आपको बताया था स्क्रीमिंग मतलब चीखते हुए। स्ट्रेट का मतलब मैंने डायरेक्ट बताया था, सीधा। ओशियन का मतलब मैंने ओशन कह सकते हैं, ओशियन भी कह देते हैं। वेरी बिग सी मतलब महासागर मैंने आपको बताया था। वास्ट का मतलब मैंने वेरी लार्ज मतलब बहुत बड़ा यानी कि विशाल बताया था। और रिज का मतलब मैंने आपको टीला बताया था, जैसे छोटे छोटे टीले मैंने आपको बताए थे। और साइड वेज का मतलब मैंने बगल में आपको बताया था। और काउड का मतलब मैंने काव काव करना आपको बताया था। और एम्यूज्डली का मतलब मैंने हैप्पीली बताया था, मतलब हर्ष से या खुशी से। पैराग्राफ नंबर सेवन देखिए। His parents and his brothers and sister had landed on this green flooring ahead of him. कह रहे हैं हिज पेरेंट्स, कह रहे हैं उसके माता पिता, एंड हिज ब्रदर्स और उसके भाई, एंड सिस्टर और बहन, हैड लैंडेड कह रहे हैं उतर चुके थे, ऑन दिस कह रहे हैं कि इस ग्रीन कह रहे हैं कि हरे, फ्लोरिंग कह रहे हैं कि फर्श पर, वही समुद्र पर। अहीड ऑफ कह रहे हैं कि पूर्व ही, हिम कह रहे हैं कि उससे, कह रहे हैं उसके माता पिता और उसके भाई और बहन कह रहे हैं कि इस हरे फर्श पर उससे पूर्व ही क्या कर चुके थे, उतर चुके थे। They were beckoning to him, they means way, were means थे, बेकनिंग इशारा कर रहे थे, टू हिम उसकी ओर, कह रहे हैं कि वे उसकी ओर इशारा कर रहे थे। कॉलिंग कह रहे हैं कि चिल्लाते हुए, श्रीली कह रहे हैं कि तेज कर्कश आवाज़ में, कह रहे हैं कि तेज कर्कश आवाज़ में चिल्लाते हुए वे उसकी ओर इशारा कर रहे थे। He dropped his legs to stand on the green sea, कह रहे हैं कि ही मीन्स उसने, ड्रॉप्ड कह रहे हैं कि नीचे किए, his legs कह रहे हैं कि अपनी टांगें या अपने पैर, कह रहे हैं कि उसने अपनी टांगें नीचे की, टू स्टैंड कह रहे हैं खड़े होने के लिए, ऑन द ग्रीन सी कह रहे हैं कि उस हरे समुद्र पर, कह रहे हैं कि उसने हरे समुद्र पर खड़ा होने के लिए अपनी टांगें नीचे की। His legs sank into it, तो उसकी टांगें इसके अंदर क्या कर गईं, सैंक हो गईं, डूब गईं। ही स्क्रीम्ड, वह चीखा, विद फ्राइट कह रहे हैं कि डर के साथ, कह रहे हैं कि वह डर के साथ चीखा या वह डर से चीखा या वह भय से चीखा। एंड और attempted to rise again flapping his wings, attempted का मतलब होता है प्रयास करना, प्रयत्न करना, कोशिश करना, और प्रयास किया टू राइज उठने का, अगेन फिर से, फ्लैपिंग कह रहे हैं कि फड़फड़ाकर, हिज विंग्स कह रहे हैं कि अपने पंखों को, और अपने पंखों को फड़फड़ाकर फिर से ऊपर उठने का प्रयत्न किया या प्रयास किया। But he was tired, but means लेकिन, ही मीन्स वह, वाज टायर्ड कह रहे हैं कि थक गया था, परंतु वह थक गया था, एंड वीक और कमज़ोर हो गया था, विद हंगर कह रहे हैं कि भूख से, परंतु वह थक गया था और भूख से कमज़ोर हो गया था। And he could not rise और वह ऊपर उठ नहीं सका। एग्जॉस्टेड कह रहे हैं थकान के कारण, बाय द स्ट्रेंज एक्सरसाइज कह रहे हैं इस विचित्र अभ्यास की, कह रहे हैं इस विचित्र अभ्यास की थकान के द्वारा वह ऊपर नहीं उठ सका। कह रहे हैं कि वह भूख से थक गया था और कमज़ोर हो गया था। His feet sank into the green sea, कह रहे हैं his feet उसके पैर, सैंक डूब गए, इनटू द ग्रीन सी कह रहे हैं कि हरे समुद्र में, उसके पैर हरे समुद्र में डूब गए। एंड देन और फिर, हिज बेली कह रहे हैं कि उसके पेट ने, टच्ड कह रहे हैं कि छुआ, इट कहने का मतलब हरे समुद्र को, और उसके पेट ने मतलब नन्हे सीगल के। कह रहे हैं कि और फिर नन्हे सीगल के पेट ने इस हरे समुद्र को छुआ। And he sank no farther, and means और, ही मीन्स वह, सैंक डूबा, नो मीन्स नहीं, फार्दर का मतलब होता है और अधिक। कह रहे हैं कि लेकिन वह और अधिक नहीं डूबा। He was floating on it, वह इसके ऊपर तैर रहा था। कहने का मतलब नन्हा सीगल जो था वो उस हरे समुद्र के ऊपर क्या कर रहा था, तैर रहा था। एंड अराउंड हिम, और उसके चारों ओर, हिज फैमिली, कह रहे हैं कि उसका परिवार, वाज स्क्रीमिंग, कह रहे हैं कि चिल्ला रहा था, फ्रेजिंग हिम, कह रहे हैं कि उसकी प्रशंसा करते हुए। कह रहे हैं कि और उसके चारों ओर उसका परिवार उसकी प्रशंसा करते हुए चिल्ला रहा था। एंड देयर वीक्स, कह रहे हैं और उनकी चोंच, वर ऑफरिंग, कह रहे हैं कि भेंट कर रही थी, हिम उसे, scraps of dog fish, scraps of dog fish, कह रहे हैं कि डॉग फिश के, कह रहे हैं कि डॉग फिश मछली के टुकड़े, कह रहे हैं कि और उनकी चोंचें उसके लिए डॉग फिश मछली के टुकड़े भेंट कर रही थी। He had made his first flight, कह रहे हैं कि उसने अपनी प्रथम उड़ान, फर्स्ट फ्लाइट क्या कर ली थी, उड़ ली थी, भर ली थी। कह रहे हैं कि उसने अपनी पहली उड़ान भर ली थी। आज की कहानी आपके रोंगटे खड़े कर देगी, क्योंकि जब मैंने ये चैप्टर पढ़ा तो मेरे खुद के रोंगटे भी खड़े हो गए थे। कहानी का अंत आपको डरा देगा और आपको इससे सीख भी मिलेगी। तो मैं अब आपको थोड़ी सी इसकी समरी बता देता हूँ। तो देखिए, कहानी इस तथ्य को उजागर करती है कि हम साहस और दृढ़ निश्चय के साथ अपनी सभी चुनौतियों और तकलीफ़ों का सामना कर सकते हैं। कहानी चमत्कार तथा रहस्य के बीच झूलती है। कहानी में एक विमान चालक अपने डकोटा हवाई जहाज़ को फ्रांस से इंग्लैंड की ओर उड़ा रहा था, लेकिन उड़ान के दौरान उसने अपने सामने बहुत बड़े तूफानी बादल देखे। वह अपने साहस एवं अथक प्रयासों से जीवित बच पाया और हवाई पट्टी पर सुरक्षित उतर गया। उसका बचना किसी चमत्कार से कम नहीं था। कहानी ये सुझाव भी देती है कि हमें जीवन में आशा कभी नहीं छोड़नी चाहिए। तो विद्यार्थियों, ये चैप्टर जो है आपके लिए बहुत ही अच्छा लगेगा और कहानी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा डराने वाली है और आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। तो अब हम चलते हैं पाठ का जो है मीन्स बाय मीन्स अध्ययन करते हैं। तो चलिए पैराग्राफ नंबर फर्स्ट देख लीजिए। The moon was coming up in the east behind me, the stars were shining in the clear sky above me. कह रहे हैं कि द मून मीन्स चंद्रमा, वाज मीन्स था, कमिंग का मतलब होता है आ रहा, अप मीन्स ऊपर, इन द ईस्ट मतलब पूरब दिशा में, बिहाइंड मी कह रहे हैं कि मेरे पीछे, कह रहे हैं कि चंद्रमा मेरे पीछे पूरब दिशा में ऊपर आ रहा था। एंड स्टार्स और तारे वर शाइनिंग कह रहे हैं कि चमक रहे थे, इन द क्लियर स्काई कह रहे हैं कि स्वच्छ आकाश में, एबव मी कह रहे हैं कि मेरे ऊपर, और तारे स्वच्छ आकाश में मेरे ऊपर चमक रहे थे। There was not a cloud in the sky, there was not कह रहे हैं कि नहीं था, ए क्लाउड कह रहे हैं कि एक भी बादल, इन द स्काई कह रहे हैं कि आकाश में, कह रहे हैं कि आकाश में एक भी बादल नहीं था। I was happy to be alone, कह रहे हैं कि मैं अकेला होते हुए भी खुश था। हाई अप कह रहे हैं कि ऊंचाई पर, above the sleeping countryside, sleeping countryside का मतलब होता है सोते हुए ग्रामीण इलाकों के ऊपर। Above the sleeping countryside का मतलब क्या होगा? सोते हुए ग्रामीण इलाकों के ऊपर, कह रहे हैं कि ऊंचाई पर होते हुए भी मैं क्या था? मैं प्रसन्न था, खुश था। I was flying my old Dakota aeroplane over France back to England, कह रहे हैं I was flying, मैं उड़ा रहा था, माई ओल्ड डकोटा एरोप्लेन, कह रहे हैं कि मैं अपना पुराना डकोटा हवाई जहाज़, कह रहे हैं कि मैं अपना पुराना डकोटा हवाई जहाज़ ओवर फ्रांस, कह रहे हैं फ्रांस के ऊपर से बैक टू इंग्लैंड, कह रहे हैं कि वापस इंग्लैंड के लिए क्या कर रहा था? flying कर रहा था, उड़ा रहा था। तो मैं आपके लिए फिर से बता देता हूँ कि मैं अपने पुराने डकोटा हवाई जहाज़ को फ्रांस के ऊपर से वापस इंग्लैंड की ओर उड़ा रहा था। I was dreaming of my holiday, I means मैं, वाज मीन्स था, ड्रीमिंग स्वप्न देख रहा था, ऑफ माई हॉलीडे कह रहे हैं कि अपनी छुट्टी का, मैं अपनी छुट्टी का स्वप्न देख रहा था। एंड और looking forward to, looking forward to का मतलब होता है उत्सुकता से प्रतीक्षा करना, कह रहे हैं कि और उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहा था बीइंग विद माय फैमिली, कह रहे हैं कि अपने परिवार के साथ होने की, कह रहे हैं कि मैं अपनी छुट्टी का, कह रहे हैं कि मैं अपनी छुट्टी का स्वप्न लिए हुए अपने परिवार के साथ होने की उत्सुकता से क्या कर रहा था? प्रतीक्षा कर रहा था। I looked at my watch, कह रहे हैं कि मैंने अपनी घड़ी में देखा, लुक्ड का मतलब देखना होता है, my watch मतलब अपनी घड़ी, मैंने अपनी घड़ी में देखा वन थर्टी, वन थर्टी का मतलब डेढ़ बजा था, इन द मॉर्निंग, कह रहे हैं कि सुबह का, कह रहे हैं कि सुबह का डेढ़ बजा था, कह रहे हैं कि मैंने अपनी घड़ी में देखा तो क्या हुआ था, सुबह के डेढ़ बजे हुए थे या सुबह का डेढ़ बजा हुआ था। आगे देखिए, I should call Paris control soon, कह रहे हैं कि I means मुझे, शुड मीन्स चाहिए, कॉल का मतलब पुकारना होता है, यहाँ पर होगा कि बात करना, कह रहे हैं कि मुझे बात करनी चाहिए पेरिस कंट्रोल, पेरिस कंट्रोल का मतलब होता है पेरिस के नियंत्रण कक्ष में, और सून का मतलब होता है जल्दी ही। कह रहे हैं कि मुझे जल्दी ही पेरिस के नियंत्रण कक्ष में बात करनी चाहिए। आई थॉट, मैंने सोचा, एज आई लुक्ड, कह रहे हैं कि जैसे ही मैंने देखा, down past the nose, down past the nose होता है, डाउन पास्ट द नोज का मतलब होता है कि अग्रभाग से, ऑफ द Aeroplane का मतलब होता है कि हवाई जहाज के। कह रहे हैं कि जैसे ही मैंने हवाई जहाज के अग्रभाग से आगे देखा, कह रहे हैं कि जैसे ही मैंने हवाई जहाज के अग्रभाग से आगे देखा, नोज का मतलब क्या होता है, नाक होता है, और हवाई जहाज की नाक कहाँ होती है, आगे होती है। तो वही कहना चाह रहा है राइटर, जैसे ही मैंने हवाई जहाज के अग्रभाग से आगे देखा, आई सा, तो मैंने देखा द लाइट्स, कह रहे हैं कि रोशनियों को, ऑफ ए बिग सिटी, कह रहे हैं एक बड़े शहर की, कह रहे हैं कि मैंने एक बड़े शहर की रोशनियों को देखा। In front of me, in front of का मतलब होता है के सामने, मी मतलब मेरे। कह रहे हैं कि मैंने अपने सामने, कह रहे हैं कि बड़े शहर की, कह रहे हैं कि रोशनियों को देखा। I switched on the radio, कह रहे हैं कि मैंने रेडियो को चालू किया, स्विच्ड ऑन किया, एंड सेड, और कहा, पेरिस कंट्रोल, पेरिस नियंत्रण कक्ष, Dakota D S zero eight eight here, कह रहे हैं कि ये Dakota D S zero eighty eight है। कैन यू हियर मी, क्या तुम मुझे सुन सकते हो। कह रहे हैं कि I am on my way to England, कह रहे हैं कि मैं इंग्लैंड के रास्ते पर हूँ। आई मीन्स मैं, एम मीन्स हूँ, ऑन मीन्स पर, माई मीन्स अपने, वे मीन्स रास्ते पर, टू इंग्लैंड मतलब इंग्लैंड के। कहने का मतलब मैं इंग्लैंड के अपने रास्ते पर हूँ। ओवर। जब हवाई जहाज चालक जो है नियंत्रण कक्ष में बात करता है तो इसी तरीके से करता है, लास्ट में ओवर कहता है, तो वही ओवर है। ओवर का मतलब ऊपर नहीं है, ठीक है। कहने का मतलब जैसे ही उसने कहा क्या तुम मुझे सुन सकते हो, मैं जो है इंग्लैंड के रास्ते पर हूँ, ओवर, ओवर बोलते हैं, तो वही है जैसा कि आपने फिल्मों में देखा होगा, तो वही ओवर है ये। अब चलते हैं आगे इसकी वर्ड मीनिंग पर, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। कमिंग अप का मतलब मैंने बताया था राइजिंग, मतलब ऊपर आना यहाँ पर, ठीक है। बिहाइंड का मतलब मैंने बताया था पीछे, एट द बैक। शाइनिंग का मतलब मैंने ब्राइटनिंग बताया था, मतलब चमकता हुआ, ठीक है। और एलोन का मतलब मैंने अलोन का मतलब लोनली बताया था, मतलब अकेला, ठीक है। ड्रीमिंग का मतलब मैंने आपको स्वप्न देखते हुए बताया था। लुकिंग फॉरवर्ड का मतलब मैंने आपको बताया था, लुकिंग फॉरवर्ड टू का मतलब क्या होता है कि उत्सुकता से प्रतीक्षा करना। कंट्रोल का मतलब मैंने आपको बताया था कि नियंत्रण करना। थॉट का मतलब मैंने इंटेंडेड बताया था, मतलब सोचा। और लाइट्स का मतलब मैंने ब्राइटनेस बताया था, मतलब रोशनी या प्रकाश। स्विच ऑन का मतलब मैंने आपको बताया था पुट ऑन, मतलब चालू करना, रेडियो को स्विच ऑन किया उसने। अब चलते हैं सेकंड पैराग्राफ की ओर, तो चलिए।
पैराग्राफ टू देख लीजिए। The voice from the radio answered me immediately. कह रहे हैं कि द वॉइस मीन्स आवाज़ ने फ्रॉम द रेडियो, कह रहे हैं कि रेडियो से आने वाली, आंसर्ड कह रहे हैं कि उत्तर दिया, मी मतलब मेरा या मुझे, इमीडिएटली मतलब तुरंत। कह रहे हैं कि रेडियो से आ रही आवाज़ ने मुझे तुरंत उत्तर दिया। D S zero eight eight, D S zero eight eight, I can hear you, I can hear you, I means मैं, can means सकता हूँ, here means soon, you means आपको, मैं आपको सुन सकता हूँ। You ought to turn, कह रहे हैं कि तुम्हें मुड़ जाना चाहिए। टर्न का मतलब होता है घूमना और आउट टू का मतलब होता है चाहिए, शुड का मतलब जैसे ये क्या है, ये मॉडल है, कह रहे हैं का मतलब you ought to turn, कह रहे हैं कि तुम्हें मुड़ जाना चाहिए, तुम्हें घूम जाना चाहिए। ट्वेल्व डिग्री, कह रहे हैं कि बारह डिग्रीज, कह रहे हैं कि वेस्ट नाउ, कह रहे हैं कि अब पश्चिम में, कह रहे हैं कि आपको अब पश्चिम में बारह डिग्री घूम जाना चाहिए। D S zero eight eight over, D S zero eight eight मतलब ओवर, ये जो है वहाँ से रेडियो से आवाज़ आई। आगे देखिए, I checked the map and the compass. I means मैंने चेक्ड जांचा, द मैप कह रहे हैं कि मानचित्र को, एंड द कंपास और कह रहे हैं कि कंपास को मतलब दिशा सूचक यंत्र कंपास कहा जाता है। कह रहे हैं कि मैंने मानचित्र को और दिशा सूचक यंत्र को जांचा, चेक किया, स्विच्ड ओवर और कह रहे हैं कि चालू किया, टू माई सेकंड कह रहे हैं कि अपनी दूसरी, एंड लास्ट और अंतिम फ्यूल टैंक कह रहे हैं कि ईंधन की टंकी को, कह रहे हैं कि मैंने अपनी दूसरी और अंतिम ईंधन की टंकी को क्या किया, चालू किया। एंड टर्न द डकोटा और कह रहे हैं कि डकोटा के लिए मोड़ दिया ट्वेल्व डिग्री, कह रहे हैं कि बारह डिग्री पर वेस्ट, कह रहे हैं कि पश्चिम में, कह रहे हैं कि और डकोटा हवाई जहाज़ को मैंने क्या किया कि बारह डिग्री पश्चिम में मोड़ दिया टुवर्ड्स इंग्लैंड, कह रहे हैं कि इंग्लैंड की ओर, कह रहे हैं कि मैंने इंग्लैंड की ओर, कह रहे हैं कि बारह डिग्री पर जो है पश्चिम में डकोटा हवाई जहाज़ को क्या कर दिया, मोड़ दिया। या फिर हम इस तरीके से कह सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा अर्थ देख लीजिए। मैंने मानचित्र एवं दिशा सूचक यंत्रों को जांचा, मेरी दूसरी व अंतिम ईंधन की टंकी को चालू किया तथा डकोटा को बारह डिग्री पश्चिम में इंग्लैंड की ओर मोड़ दिया। आगे देखिए, I will be in time for breakfast, कह रहे हैं कि मैं नाश्ते के समय पर पहुंच जाऊंगा। I thought, मैंने सोचा, कह रहे हैं कि मैंने सोचा कि मैं नाश्ते के समय पर पहुंच जाऊंगा, नाश्ते का समय होगा तब तक मैं पहुंच जाऊंगा। एवरीथिंग वाज गोइंग वेल, कह रहे हैं कि सब कुछ अच्छा चल रहा था। It was an easy flight, कह रहे हैं यह एक सरल उड़ान थी, इजी फ्लाइट थी। फ्लाइट का मतलब क्या होता है, उड़ान, उड़ान होता है। कह रहे हैं कि यह एक सरल उड़ान थी।
Paris was about 150 kilometres behind me when I saw the clouds. कह रहे हैं पेरिस, पेरिस वाज मीन्स था अबाउट 150, कह रहे हैं कि 150 किलोमीटर्स, कह रहे हैं कि किलोमीटर बिहाइंड मी, कह रहे हैं कि मेरे पीछे, व्हेन आई सा जब मैंने देखा, द क्लाउड्स, कह रहे हैं कि बादलों को, कह रहे हैं कि जब मैंने बादलों को देखा तो पेरिस मेरे पीछे जो है 150 किलोमीटर दूरी पर था। कह रहे हैं कि जब मैंने बादलों को देखा तो पेरिस मुझसे लगभग 150 किलोमीटर पीछे था। स्टॉर्म क्लाउड्स, कह रहे हैं कि स्टॉर्म क्लाउड्स का मतलब होता है तूफानी बादल। स्टॉर्म का मतलब क्या होता है? तूफान होता है। क्लाउड्स का मतलब क्या होता है? बादल होता है। कह रहे हैं तूफानी बादल, दे वर ह्यूज, कह रहे हैं कि वे विशाल थे, ह्यूज थे। They looked like black mountains, कह रहे हैं दे मीन्स वे, लुक्ड दिखाई दे रहे थे, लाइक भांति, ब्लैक माउंटेन्स, कह रहे हैं कि काले पर्वतों के, कह रहे हैं कि वे काले पर्वतों की भांति दिखाई दे रहे थे। स्टैंडिंग, कह रहे हैं कि खड़े हुए, इन फ्रंट ऑफ मी, कह रहे हैं कि मेरे सामने, अक्रॉस द स्काई, कह रहे हैं कि आकाश में, कह रहे हैं कि वे काले पर्वतों की भांति मेरे सम्मुख आकाश में सभी जगह खड़े थे। वे काले पर्वतों की भांति दिखाई दे रहे थे और आकाश में मेरे ठीक सामने खड़े हुए थे। आगे देखिए, I knew मैं जानता था, I could not fly मैं नहीं उड़ सकता था, अप, अप का मतलब क्या होता है? ऊपर होता है, एंड ओवर, ओवर का भी मतलब क्या होता है? ऊपर होता है। कह रहे हैं कि मैं जानता था मैं नहीं उड़ सकता था, कह रहे हैं कि ऊपर, एंड ओवर देम, कह रहे हैं कि और अधिक उनके ऊपर, कह रहे हैं कि मैं जानता था, कह रहे हैं कि मैं उनके ऊपर और अधिक उनके ऊपर, कह रहे हैं कि उड़ नहीं सकता था, एंड और आई डिड नॉट हैव, कह रहे हैं कि मेरे पास नहीं था, एनफ, कह रहे हैं कि पर्याप्त, फ्यूल, कह रहे हैं कि ईंधन, कह रहे हैं कि और मेरे पास पर्याप्त ईंधन नहीं था, टू फ्लाई, कह रहे हैं उड़ने के लिए, अराउंड देम, कह रहे हैं कि उनके चारों ओर, कह रहे हैं कि और मेरे पास उनके चारों ओर उड़ने के लिए ईंधन नहीं था, पर्याप्त ईंधन नहीं था। टू द नॉर्थ और साउथ, कह रहे हैं कि उत्तर और दक्षिण में, कह रहे हैं कि उत्तर और दक्षिण में उनके चारों ओर उड़ने के लिए मेरे पास पर्याप्त ईंधन नहीं था। अब इसकी वर्ड मीनिंग पर चलते हैं, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। आंसर्ड का मतलब मैंने रिप्लाइड बताया था या उत्तर दिया। इमीडिएटली का मतलब मैंने आपको बताया था एट वंस मतलब तुरंत। आउट टू का मतलब मैंने शुड बताया था, कहने का मतलब चाहिए। टर्न का मतलब मैंने बताया था गो राउंड मतलब रोटेट, घूमना या मुड़ना। डिग्री का मतलब मैंने पॉइंट बताया था, अंश या डिग्री, ठीक है। चेक्ड का मतलब मैंने लुक्ड केयरफुली, जांचा या ध्यान से देखा, मैंने आपको बताया था। कंपास का मतलब मैंने आपको बताया था an instrument for finding direction, कह रहे हैं कि दिशा सूचक यंत्र, कह रहे हैं कि एक यंत्र जो दिशाओं का पता लगाता है। और फ्यूल टैंक का मैंने मतलब बताया था सेफ कंटेनर फॉर इनफ्लेमेबल फ्लड्स कहने का मतलब ईंधन की टंकी मैंने आपको बताया था। और देख लीजिए, ब्रेकफास्ट का मतलब आप जानते हैं द मॉर्निंग मील मतलब नाश्ता, बिहाइंड का मतलब एट द बैक मतलब पीछे, ह्यूज का मतलब मैंने वेरी लार्ज बताया था, बहुत बड़ा मतलब विशाल बताया था आपको। माउंटेन्स का मतलब मैंने आपको वेरी हाई हिल्स मतलब पर्वत बताया था, ऊंचे पर्वत। अक्रॉस का मतलब मैंने बताया था on the other side of something, कह रहे हैं कि के पार और यहाँ, ठीक है, यहाँ पर क्या है, के पार है अक्रॉस का मतलब। Up and over, up and over का मतलब मैंने बताया था मोर एंड मोर अबव मतलब ऊपर और ऊपर। इनफ, इनफ का मतलब मैंने आपको बताया था सफिशियंट मतलब पर्याप्त। अब चलते पैराग्राफ नंबर तीन पर, तो चलिए पैराग्राफ नंबर तीन देख लीजिए। I ought to go back to Paris I thought. I means मुझे, आउट टू वही शुड, कह रहे हैं कि I miss मुझे, आउट टू चाहिए, गो बैक कह रहे हैं कि वापस चले जाना, टू पेरिस कह रहे हैं कि पेरिस के लिए, I thought मैंने सोचा, मैंने सोचा मुझे पेरिस के लिए वापस चले जाना चाहिए, मैंने सोचा मुझे पेरिस वापस चले जाना चाहिए। बट I wanted, परंतु मैं चाहता था, टू गेट होम कह रहे हैं कि घर जाना, परंतु मैं घर जाना चाहता था। कह रहे हैं कि मैंने सोचा मुझे पेरिस वापस चले जाना चाहिए, परंतु मैं घर जाना चाहता था। I wanted that breakfast, और मैं उस नाश्ते को करना चाहता था, और मैं उस नाश्ते को खाना चाहता था। I will take the risk, कह रहे हैं कि मैं जोखिम उठाऊंगा। I thought मैंने सोचा, रिस्क का मतलब क्या होता है, जोखिम उठाना होता है। कह रहे हैं कि I will take the risk, मैं जोखिम उठाऊंगा। I thought मैंने सोचा, एंड फ्लू और उड़ा ले गया, दैट ओल्ड डकोटा, कह रहे हैं कि उस पुराने डकोटा हवाई जहाज को, स्ट्रेट कह रहे हैं कि सीधे, इनटू द स्टॉर्म कह रहे हैं कि तूफान में, कह रहे हैं कि और उस पुराने डकोटा हवाई जहाज को सीधे तूफान में उड़ा ले गया। आगे देखिए, इनसाइड द क्लाउड्स, इनसाइड का मतलब के अंदर, द क्लाउड्स मतलब बादलों, कह रहे हैं कि बादलों के अंदर एवरीथिंग, कह रहे हैं कि प्रत्येक चीज या सब कुछ, वाज मीन्स था, सडनली कह रहे हैं कि अचानक, ब्लैक का मतलब काला या अंधकार में, कह रहे हैं कि बादलों के अंदर सब कुछ कैसा था, अचानक काला और अंधकार में था। इट वाज इम्पॉसिबल, कह रहे हैं ये नामुमकिन था, असंभव था, टू सी कह रहे हैं कि देखना, एनीथिंग कह रहे हैं कि कोई भी चीज़ या कुछ भी, आउटसाइड कह रहे हैं कि बाहर की ओर, द एरोप्लेन कह रहे हैं कि हवाई जहाज से, कह रहे हैं कि हवाई जहाज से बाहर कुछ भी देखना, कह रहे हैं कि लगभग क्या था, नामुमकिन था, असंभव था।
The old aeroplane jumped and twisted in the air. कह रहे हैं कि द ओल्ड एरोप्लेन, कह रहे हैं एक पुराना हवाई जहाज, जम्प्ड का मतलब उछला या कूदा, कह रहे हैं एक पुराना हवाई जहाज उछला एंड ट्विस्टेड, ट्विस्टेड का मतलब मुड़ना या घूमना, कह रहे हैं कि और घूम गया इन द एयर, कह रहे हैं कि हवा में, कह रहे हैं कि पुराना हवाई जहाज उछला और हवा में घूम गया। I looked at the compass, कह रहे हैं कि मैंने दिशा सूचक यंत्र को देखा। I could not believe my eyes, तो मैं अपनी आँखों पर विश्वास नहीं कर सका, तो मैं अपनी आँखों पर विश्वास नहीं कर सका। द कंपास वाज, कह रहे हैं कि दिशा सूचक यंत्र turning round and round and round, कह रहे हैं जो दिशा सूचक यंत्र था वो गोल और गोल और गोल, कह रहे हैं का मतलब घूम रहा था। जो दिशा सूचक यंत्र था वो गोल और गोल, कह रहे हैं कि गोल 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 घूम रहा था। कहने का मतलब मैं जो है अपनी आँखों पर विश्वास नहीं कर पाया क्योंकि तूफान आ चुका है। ठीक है, हवाई जहाज़ जो उड़ा रहा है उसके सामने जो है राइटर के, वहाँ पर क्या है कि तूफान आ चुका है, बादल जो है पहाड़ के समान दिखाई दे रहे हैं और अंधेरा ही अंधेरा दिखाई दे रहा है, उसे उसके सिवा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। तो जब वो अपने दिशासूचक यंत्र को देखता है एरोप्लेन में, तो उसे जो है वो गोल और गोल मतलब घूमता हुआ दिखाई देता है। इट वाज डेड, तो इट किसके लिए लगाया गया है? उस दिशा सूचक यंत्र के लिए लगाया गया है। इट वाज डेड, और ये जो दिशा सूचक यंत्र था वाज डेड, कह रहे हैं कि खराब हो गया था, मतलब मर गया था, मतलब वो खराब हो गया था। इट वुड नॉट वर्क, ये काम नहीं करेगा। द अदर इंस्ट्रूमेंट्स, कह रहे हैं कि दूसरे यंत्र भी वर सडनली, कह रहे हैं कि अचानक डेड टू, कह रहे हैं कि खराब हो गए। कह रहे हैं कि दूसरे इंस्ट्रूमेंट्स भी, कह रहे हैं कि यंत्र भी अचानक जो है खराब हो गए। I tried the radio, I tried the radio, मैंने रेडियो चलाने का प्रयास किया, ट्राइड किया मतलब कोशिश की, मैंने रेडियो चलाने की कोशिश की या मैंने रेडियो चलाने का प्रयास किया। पेरिस कंट्रोल, पेरिस कंट्रोल कक्ष, पेरिस कंट्रोल, पेरिस नियंत्रण कक्ष, पेरिस कंट्रोल, पेरिस नियंत्रण कक्ष। कैन यू हियर मी, क्या तुम मुझे सुन सकते हो? देयर वाज नो आंसर, कह रहे हैं कि कोई जवाब नहीं मिला। The radio was dead too, कह रहे हैं कि रेडियो भी खराब हो गया था। आई हैड नो रेडियो, मेरे पास अब कोई रेडियो नहीं था। नो कंपास, कह रहे हैं कि कोई दिशा सूचक यंत्र भी नहीं था। And I could not see, और मैं देख भी नहीं सकता था। वेयर आई वाज, मैं कहाँ था और मैं कहाँ हूँ, मैं ये देख भी नहीं सकता था। I was lost in the storm, कह रहे हैं कि मैं तूफान में क्या हो गया था, लॉस्ट हो गया था, खो चुका था। कह रहे हैं कि मैं तूफान में खो गया था। Then in the black clouds quite near me, कह रहे हैं देन मीन्स तब, इन द ब्लैक क्लाउड्स, कह रहे हैं कि काले बादलों में, क्वाइट कह रहे हैं कि बिल्कुल, नियर मी कह रहे हैं कि मेरे नज़दीक, कह रहे हैं कि तब कह रहे हैं कि काले बादलों में, कह रहे हैं कि बिल्कुल मेरे नज़दीक आई शाह मैंने देखा अनदर एरोप्लेन, कह रहे हैं कि दूसरे हवाई जहाज़ को। तब काले बादलों में बिल्कुल अपने नज़दीक मैंने दूसरा हवाई जहाज़ देखा। इट हैड नो लाइट्स, कह रहे हैं कि कोई रोशनी नहीं थी ऑन इट्स विंग्स, कह रहे हैं कि इसके पंखों पर, कह रहे हैं कि इसके पंखों पर कोई रोशनी नहीं थी। अर्थात ये जो हवाई जहाज़ था दूसरा वाला, जो सामने दूसरा हवाई जहाज़ देख रहा था राइटर, तो कह रहे हैं कि उस हवाई जहाज़ के पंखों पर कोई रोशनी नहीं थी। But I could see it, परंतु मैं इसे देख सकता था flying, कह रहे हैं कि उड़ते हुए, नेक्स्ट टू मी, कह रहे हैं कि ठीक अपने सामने, परंतु मैं इसे ठीक अपने सामने उड़ते हुए देख सकता था। थ्रो द स्टॉर्म, कह रहे हैं कि तूफान में या तूफान से होकर, परंतु मैं तूफान से होकर उसे ठीक मेरे सामने उड़ता हुआ देख सकता था। I could see the pilot's face, I means मैं कुड मीन्स सकता था, सी मीन्स देख, द पायलट्स फेस, कह रहे हैं कि विमान चालक का चेहरा, कह रहे हैं कि मैं विमान चालक का चेहरा देख सकता था। टर्नड टुवार्ड्स मी, कह रहे हैं कि अपनी ओर मुड़ा हुआ, टुवार्ड्स मतलब की ओर और टर्न का मतलब मुड़ना, ठीक है, और मी मतलब अपनी ओर। कह रहे हैं कि मैं अपनी ओर मुड़ा हुआ विमान चालक का चेहरा देख सकता था। I was very glad to see another person, I was very glad, कह रहे हैं कि मैं बहुत खुश हुआ, मैं बहुत प्रसन्न था, टू सी देखकर अनदर पर्सन, कह रहे हैं कि दूसरे व्यक्ति को, कह रहे हैं कि मैं दूसरे व्यक्ति को देखकर, कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा प्रसन्न था, खुश था। ही लिफ्टेड वन हैंड, कह रहे हैं कि उसने एक हाथ उठाया, एंड वेव्ड और लहराया। ही लिफ्टेड वन हैंड, कह रहे हैं कि उसने एक हाथ उठाया, एंड वेव्ड और हिलाया, कह रहे हैं कि उसने एक हाथ उठाया और हिलाया। अब चलते हैं इसकी वर्ड मीनिंग पर, तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। गेट, गेट का मतलब मैंने बताया था here go reach, मतलब जाना या पहुंचना। रिस्क का मतलब मैंने डेंजर बताया था, जोखिम, ठीक है। स्ट्रेट का मतलब मैंने डायरेक्ट बताया था, मतलब सीधा। सडनली का मतलब मैंने एट वंस बताया था, मतलब अचानक। आउटसाइड का मतलब मैंने बताया था आउट ऑफ समथिंग, मतलब बाहर। जम्प्ड का मतलब मैंने बताया था होप्ड, मतलब उछला। और ट्विस्टेड का मतलब मैंने आपको बताया था टर्नड, मतलब घूम गया। और बिलीव का मतलब मैंने ट्रस्ट, मतलब विश्वास करना। डेड, डेड का मतलब मैंने बताया था कि मृत, यहाँ पर मतलब खराब हो जाना, तो मैंने वो कंपास बताया था, तो वो डेड था, मृत था, मतलब खराब हो गया था। इंस्ट्रूमेंट्स का मतलब मैंने टूल्स बताया था, यंत्र। और लॉस्ट का मतलब मैंने आपको बताया था भटक जाना या रास्ता को खो देना, ठीक है। और क्वाइट, क्वाइट का मतलब मैंने आपको बताया था बिल्कुल ठीक, बिल्कुल मेरे सामने था। अनादर का मतलब मैंने बताया था एनी अदर, मतलब दूसरा। नेक्स्ट टू का मतलब मैंने बताया था एट द साइड ऑफ, मतलब बगल में, ठीक है, आगे, बिल्कुल सामने, ठीक है, इन फ्रंट ऑफ।
थ्रू का मतलब मैंने आपको बताया था अक्रॉस मतलब के पार। ग्लेड का मतलब मैंने हैप्पी बताया था मतलब प्रसन्न या खुश। और लिफ्टेड का मतलब मैंने पिक्ड अप बताया था मतलब उठाया। और वेव्ड का मतलब मैंने बताया था हिलाया या लहराया, ठीक है। अब पैराग्राफ नंबर चार की ओर चलते हैं, तो चलिए पैराग्राफ नंबर फोर देख लीजिए। फॉलो मी, फॉलो मी का मतलब मेरे पीछे आओ। ही वाज सेइंग, वह कह रहा था। फॉलो मी, मेरे पीछे आओ, कहने का मतलब वह कह रहा था मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ। ही नोज, वह जानता है, दैट I am lost, कि मैं भटक गया हूँ या मैं खो गया हूँ। वह जानता है कि मैं खो गया हूँ या मैं भटक गया हूँ। I thought, मैंने सोचा, he is trying to help me, वह मेरी मदद करने का प्रयास कर रहा है या कोशिश कर रहा है, प्रयत्न कर रहा है। आगे देखिए, he turned his aeroplane slowly to the north. He means उसने टर्नड घुमाया, his aeroplane कह रहे हैं अपना हवाई जहाज, स्लोली कह रहे हैं धीरे से, टू द नॉर्थ कह रहे हैं उत्तर दिशा में। कह रहे हैं कि उसने अपना हवाई जहाज कह रहे हैं कि धीरे से उत्तर दिशा में घुमाया। In front of my Dakota, कह रहे हैं कि ठीक मेरे डकोटा के सामने से, सो that ताकि, it would be easier for me, कि मेरे लिए सरल हो जाए, ईजियर हो जाए, टू फॉलो हिम, कह रहे हैं कि उसका अनुसरण करना, कह रहे हैं ताकि मुझे उसका अनुसरण करना और अधिक सरल हो जाए, यानी कि ताकि मुझे उसके पीछे जाना जो है और अधिक सरल हो जाए। तो उसने क्या किया, उसने अपने हवाई जहाज़ को धीरे से उत्तर दिशा में घुमाया मेरे डकोटा हवाई जहाज़ के ठीक सामने, ताकि मैं आसानी से कह रहे हैं कि उसका अनुसरण कर सकूं। इस तरीके से भी हम कह सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, ताकि मुझे उसका अनुसरण करना और अधिक आसान हो जाए। I was very happy, कह रहे हैं कि मैं बहुत खुश था, टू गो बिहाइंड, कह रहे हैं कि पीछे जाकर, द स्ट्रेंज एरोप्लेन, कह रहे हैं कि विचित्र हवाई जहाज के पीछे, कह रहे हैं कि मैं इस विचित्र हवाई जहाज के पीछे जाकर बहुत खुश था, प्रसन्न था। लाइक एन ओबीडियंट चाइल्ड, कह रहे हैं एक आज्ञाकारी बच्चे की भांति, कह रहे हैं कि मैं एक आज्ञाकारी बच्चे की भांति इस विचित्र हवाई जहाज के पीछे जाकर बहुत खुश था। आगे देखिए, आफ्टर हाफ एन आवर, कह रहे हैं कि आधा घंटे के बाद, द स्ट्रेंज black Aeroplane, कह रहे हैं कि विचित्र काला हवाई जहाज, वाज स्टिल, कह रहे हैं कि अब भी, अब भी था, there in in front of me, कह रहे हैं कि ठीक मेरे सामने, इन द क्लाउड्स, कह रहे हैं कि बादलों में, कह रहे हैं कि आधे घंटे बाद वह विचित्र काला विमान या हवाई जहाज अब भी मेरे सामने बादलों में था। Now there was only enough fuel, कह रहे हैं कि now means अब, देयर वाज मीन्स था, ओनली मतलब केवल, एनफ मतलब पर्याप्त, फ्यूल, फ्यूल मतलब, फ्यूल मतलब ईंधन, कह रहे हैं कि अब केवल पर्याप्त ईंधन बचा था in the old Dakota's last tank, कह रहे हैं कि पुराने डकोटा हवाई जहाज की अंतिम टंकी में, कह रहे हैं कि पुराने कह रहे हैं कि पुराने डकोटा हवाई जहाज़ की अंतिम टंकी में कह रहे हैं कि केवल पर्याप्त ईंधन ही बचा था टू फ्लाई उड़ने के लिए फॉर फाइव और टेन मिनट्स मोर। कह रहे हैं कि पाँच या दस मिनट से अधिक। कह रहे हैं कि पाँच या दस मिनट से अधिक उड़ने के लिए, कह रहे हैं कि पुराने डकोटा हवाई जहाज़ की अंतिम टंकी में, कह रहे हैं कि केवल पर्याप्त ईंधन ही अब बचा था। आगे देखिए, I was starting to feel frightened. कह रहे हैं कि मैं भय को अनुभव करने लगा या डर का अनुभव करने लगा, अगेन मतलब दोबारा से। कह रहे हैं कि मैं दोबारा से फिर से, कह रहे हैं कि डर का अनुभव करने लगा। But then he started to go down. But means लेकिन, then means फिर, ही मीन्स वह, कहने का मतलब वही विमान, स्टार्टेड टू गो कह रहे हैं कि जाने लगा, डाउन मतलब नीचे। कह रहे हैं कि लेकिन तब वह विमान कह रहे हैं कि नीचे जाने लगा, एंड I followed, और कह रहे हैं कि मैंने अनुसरण किया, थ्रो द स्टॉर्म, कह रहे हैं कि तूफान से होकर, कह रहे हैं कि और मैंने तूफान से होकर उसका अनुसरण किया, अर्थात वो सामने वाला जो हवाई जहाज़ था तो वो जो है बादलों से नीचे जाने लगा, तो मैंने क्या किया कि उसका अनुसरण किया, अर्थात मैं भी जो है उसके पीछे पीछे जाने लगा। आगे चलिए इसकी वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। तो चलिए वर्ड मीनिंग देख लीजिए। फॉलो का मतलब होता है चेस, मतलब अनुसरण करना या पीछा करना, ठीक है, साथ साथ चलना। स्लोली का मतलब होता है धीरे से, स्टीडली। इजियर का मतलब होता है मोर इजी, मतलब और अधिक आसान। स्ट्रेंज का मतलब होता है अनयूजुअल एंड अनएक्सपेक्टेड, मतलब विचित्र। ओबीडिएंट का मतलब होता है सबमिसिव, मतलब आज्ञाकारी। फ्राइटेंड का मतलब होता है अफ्रेड, मतलब डरा हुआ। और स्टार्टेड का मतलब होता है इनिशिएटेड, मतलब आरंभ किया। फाइव देख लीजिए, suddenly I came out of the clouds, कह रहे हैं कि अचानक, सडनली का मतलब क्या होता है अचानक, आई केम आउट मैं बाहर आ गया, ऑफ द क्लाउड्स कह रहे हैं कि बादलों से, अचानक मैं बादलों से बाहर आ गया, एंड सा, और मैंने देखी, two long straight lines of lights in front of me, कह रहे हैं कि और मैंने देखी टू दो लॉन्ग लंबी स्ट्रेट सीधी लाइंस रेखाएं ऑफ लाइट्स, कह रहे हैं कि प्रकाश की या रोशनी की, कह रहे हैं कि दो लंबी सीधी प्रकाश की रेखाएं, कह रहे हैं कि रोशनी की दो लंबी सीधी रेखाएं देखी इन फ्रंट ऑफ मी, ठीक अपने सामने। कह रहे हैं कि और मैंने ठीक अपने सामने रोशनी की दो लंबी सीधी रेखाएं देखी। इट वाज ए रनवे, कह रहे हैं ये क्या था, एक रनवे था, हवाई पट्टी थी। रनवे का मतलब हवाई पट्टी। कह रहे हैं कि ये एक हवाई पट्टी थी, एन एयरपोर्ट, एक हवाई अड्डा था। I was safe, मैं सुरक्षित था।
I turn to look, कह रहे हैं कि मैं लुक करने के लिए मतलब देखने के लिए मुड़ा, टर्न किया, कह रहे हैं कि आई टर्न टू लुक, मैं देखने के लिए मुड़ा फॉर my friend, कह रहे हैं कि अपने मित्र को, कह रहे हैं कि मैं अपने मित्र के लिए देखने के लिए मुड़ा इन The black Aeroplane, कह रहे हैं कि उस काले हवाई जहाज़ में, कह रहे हैं कि मैं उस काले हवाई जहाज़ में अपने मित्र को देखने के लिए मुड़ा। अब चलते हैं आगे। But the sky was empty, परंतु आकाश खाली था। एम्प्टी का मतलब होता है साफ या खाली। कह रहे हैं कि परंतु आकाश खाली था। देयर वाज नथिंग देयर, कह रहे हैं कि वहां कुछ भी नहीं था। The black aeroplane was gone, कह रहे हैं जो काला हवाई जहाज था वो जा चुका था। I could not see it anywhere, I means मैं, could not means नहीं, कह रहे हैं कि सी मीन्स देख सकता था, it means उसको, एनीवेयर कह रहे हैं कि कहीं भी, मैं उसको कहीं भी नहीं देख सकता था, अर्थात मुझे वो कहीं भी दिखाई नहीं दिया। कौन? वही काला एरोप्लेन, उसका मित्र जिसने उसको बचाया तूफान से। अब चलते हैं आगे, तो देखिए आगे देखिए, I landed and was not sorry to walk away from the old Dakota near the control tower. कह रहे हैं कि I landed, landed का मतलब नीचे उतरना, I landed मैं नीचे उतरा, एंड वाज नॉट सॉरी, और कह रहे हैं कि मुझे कोई अफसोस नहीं था, दुख नहीं था, सॉरी नहीं था, टू वॉक अवे, कह रहे हैं कि जाने का, फ्रॉम द ओल्ड डकोटा, कह रहे हैं कि पुराने डकोटा से, नियर द कंट्रोल टावर, कह रहे हैं कि नियंत्रण कक्ष के पास, कह रहे हैं कि नियंत्रण कक्ष के पास पुराने डकोटा से, कह रहे हैं कि जाने का मुझे कोई अफसोस नहीं था, दुख नहीं था जब मैं नीचे उतरा। आगे देखिए, I went, और मैं गया, एंड आस्क्ड ए वुमेन, और कह रहे हैं कि एक महिला से पूछा, इन द कंट्रोल सेंटर, कह रहे हैं कि नियंत्रण केंद्र में, सेंटर का मतलब क्या होता है, केंद्र होता है। कह रहे हैं कि मैं गया और नियंत्रण केंद्र में एक महिला से पूछा, वेयर I was, कि मैं कहाँ था, and who the other pilot, और कह रहे हैं कि दूसरा पायलट कौन था, दूसरा विमान चालक कौन था, वाज था, I wanted to से, मैं कहना चाहता था, thank you, कहने की धन्यवाद, कह रहे कि मैं उसे धन्यवाद कहना चाहता था या मैं उसे धन्यवाद देना चाहता था। She looked at me very strangely, she means उसने, लुक्ड मीन्स देखा, एट मी कह रहे हैं कि मेरी ओर, वेरी स्ट्रेंजली कह रहे हैं कि बहुत ही विचित्रता से, कह रहे हैं उसने मेरी ओर बहुत ही विचित्र रूप से देखा या विचित्रता से देखा। एंड then लाफ्ड, और फिर क्या करने लगी, हंसने लगी। अनदर एरोप्लेन, दूसरा हवाई जहाज। Up there in this storm, up means ऊपर, there means वहां, इन इन मीन्स में, this means इस, स्टॉर्म मतलब तूफान। कह रहे हैं कि वहां ऊपर इस तूफान में, कह रहे हैं कि वहां ऊपर इस तूफान में।
दूसरा हवाई जहाज। No other aeroplanes were flying tonight, कह रहे हैं कि नो अदर एरोप्लेन्स, कह रहे हैं कि कोई भी दूसरा हवाई जहाज वर flying टू नाइट, कह रहे हैं कि आज की रात नहीं उड़ रहा था, कह रहे हैं कि कोई भी हवाई जहाज आज की रात नहीं उड़ रहा था। दूसरा हवाई जहाज ऊपर तूफान में, ऊपर इस तूफान में। Yours was the only one I could see on the radar, कह रहे हैं कि रडार पर मुझे केवल तुम्हारा ही हवाई जहाज दिखाई दिया। उस महिला ने उत्तर दिया, और मुझे कोई भी दूसरा हवाई जहाज दिखाई नहीं दिया क्योंकि आज रात किसी भी हवाई जहाज ने यहाँ से उड़ान नहीं भरी है। आगे देखिए, so who helped me to arrive there safely without a compass और a radio and without any more fuel in my tanks. कह रहे हैं सो का मतलब इसलिए होता है, यहाँ पर तो लगाएंगे, ठीक है। तो who means किसने, हेल्प्ड मदद की, मी मीन्स मेरी, टू अराइव करें पहुंचने में, there means वहाँ, सेफली मतलब सुरक्षित, करेंगे तो वहाँ सुरक्षित पहुंचने में मेरी किसने मदद की, विदाउट ए कंपास करें कि बिना दिशा सूचक के, कह रहे हैं कि बिना दिशा सूचक यंत्र के, और रेडियो कह रहे हैं कि बिना किसी रेडियो के, and without any more fuel और कह रहे हैं कि बिना किसी अधिक ईंधन के, इन माई टैंक्स कह रहे हैं कि अपनी टंकियों में, कह रहे हैं कि मेरी टंकियों में बिना किसी अतिरिक्त ईंधन के, रेडियो के, बिना दिशा सूचक यंत्र के, कह रहे हैं कि वहाँ सुरक्षित पहुँचने में तो किसने मेरी मदद की। आगे देखिए, who was the pilot, कह रहे हैं कि वो चालक कौन था, on the strange black aeroplane, कह रहे हैं कि उस विचित्र काले हवाई जहाज में, कह रहे हैं कि उस विचित्र काले हवाई जहाज में, कह रहे हैं कि वो चालक कौन था, पायलट कौन था। Flying इन द स्टॉर्म, जो तूफान में हवाई जहाज को उड़ा रहा था, विदाउट लाइट्स, कह रहे हैं कि बिना रोशनी के, कह रहे हैं कि जो बिना रोशनी के तूफान में विचित्र काले हवाई जहाज को उड़ा रहा था वो चालक कौन था। देख लीजिए, इसकी लैंडेड का मतलब मैंने बताया था नीचे उतरना, ठीक है। हवाई जहाज जब नीचे उतरता है तो लैंडेड कहा जाता है, उसके लिए लैंडेड उसके लिए कहा जाता है। सॉरी का मतलब मैंने यहाँ बताया था अफसोस करना, दुख, ठीक है। और कंट्रोल टावर का मतलब मैंने बताया था नियंत्रण कक्ष, ठीक है। और स्ट्रेंजली मतलब विचित्र ढंग से, ठीक है। टू नाइट का मतलब मैंने बताया था आज रात। रडार का मतलब मैंने बताया था रडार, ठीक है। अराइव का मतलब मैंने रीच बताया था पहुंचना, और विदाउट का मतलब मैंने बताया था एक्सेप्ट के बिना। तो विद्यार्थियों, ये कहानी पढ़ने के बाद मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए हैं, क्योंकि अब जो है भूत की तरह कहानी यहाँ पर आकर एंड हुई है ये। तो वो चालक पता नहीं कौन था, क्योंकि राइटर जो है फंस जाता है तूफान में, अभी आपने पढ़ा था।
तो एक जो है काला हवाई जहाज़ आता है उसके सामने और वो जो है उसमें जो चालक होता है उसके लिए इशारा करता है कि मेरे पीछे पीछे आओ। तो वो जो है चालक के पीछे पीछे चला जाता है राइटर और वो दोनों जो है एक हवाई पट्टी पर उतरते हैं, यानी कि हवाई अड्डे पर। और जब वो हवाई अड्डे पर जाकर कह रहे हैं कि नियंत्रण कक्ष में पूछताछ करता है तो उसे पता चलता है कि वहाँ तो कोई हवाई जहाज़ नहीं था। रडार पर उसने, उस महिला ने, जो, जो महिला होती है उसमें बैठी हुई, तो वो बताती है कि रडार पर केवल आपका ही हवाई जहाज़ मुझे दिखाई दिया था और कह रहे हैं कि किसी भी हवाई जहाज़ ने यहाँ से उड़ान नहीं भरी है। तो मुझे जो है यहाँ पर आकर रोंगटे खड़े हो गए, तो वो कौन था जिसने राइटर को सुरक्षित एयरपोर्ट पर पहुंचाया। तो विद्यार्थियों, मुझे तो स्टोरी बहुत अच्छी लगी है और आपको भी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो कल फिर मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ। नमस्कार विद्यार्थियों, जय हिंद, वंदे मातरम।